ग्राम रक्षा समीती नगर रक्षा समीती के सभी सम्मानित कारिकर्ता मित्रो मंच पर आसीन आज की सभा के प्रमुखतिती माननी है श्री जगदीश देवडाजी जो ग्रह मंत्री है मध्यप्रदेश सरकार के मेरे भारत स्वाभिमान अभ्यान में कई बार अपनी उपस्थिती दर्ज करा चुके यहां के जो आईजी महोदें हैं उज्जेन जोनके श्री पवन जेन जी जिनकी कविताएं हमने बार बार सुनी हैं हरिद्वार में आस्था चैनल पर भी आई है इस कारिकर्म में उपस्थित डियाई जी श्री आदर्श कटयार जी माननिय विदायक श्री पारसमल जी माननिय विदायक श्री मनुहर भाई S.P. रतलाम श्री वेद्परकाश शर्मा जी जिनके अथक प्रयासों से मैं आपके बीच में आ सका स्पी नीमच श्री रादेश्याम जी और स्पी मंसौर श्री डीपी गुपता जी मैं आप सभी का अभार व्यक्त करता हूँ विशेश रूप से माननिय श्री वेद प्रकाश जी शर्मा का जो पुलिस अधीक्षक हैं रतलाम के उनकी धरमपत्नी श्रीमती पुश्पांजली का जो हमारे भारत स्वाविमान की मद्धि प्रदेश की राजे प्रभारी हैं उनके बारबार अनुरोद के कारण मैं यहां पर आ सका और मुझे आप सबसे संबाद करने का मौका मिला मुझे बहुत आनंद है खुशी है परमपूजिनिये स्वामी रामदेव जी का कुछ संदेश लेकर मैं आपके पास आया हूँ कुछ बातें उनके द्वारा जो मुझे कही गई है क्योंकि मैंने इस कारिकरम के बारे मैं स्वामी जी को जब बताया कि मैं रतलाम जा रहा हूँ क्या कहूँ तो उन्होंने कहा कि दो तीन बातें जरूर कहना मेरी तरफ से तो जो बातें उन्होंने मुझे कही वो मैं पहले कहूँगा बाद मैं कुछ मेरी बात करूँगा सबसे पहले परम्पुजिने स्वामी रामदेव जी ने जो आपके लिए कहा है वो ये कि ग्राम रक्षा समीती नगर रक्षा समीती अपना काम अच्छे तरीके से करें इसके लिए बहुत आवश्यक है कि ग्राम रक्षा समीती और नगर रक्षा समीती के सभी कारिकरता सदस्य एकदम स्वस्थ हो निरोगी हो उनका जीवन रोग मुक्त हो उनका जीवन प्राण योक्त हो चिकितसा मुक्त हो ये बहुत आवश्यक है अगर नगर रक्षा समीती, ग्राम रक्षा समीती के सभी सदस्यों को बीमारियां है किसी को ब्लड प्रेशर है, हाई या लो, किसी को गुटनों में दर्द है, किसी को कमर में दर्द है किसी को सिर में दर्द है, किसी को सर्दी जुकाम बार बार होता रहता है किसी को बुखार बार बार आता रहता है अगर ऐसी बीमारियों में आप घिरे हुए हैं तो आप जब अपनी रक्षा नहीं कर सकते तो नगर की क्या करेंगे गाओं की क्या करेंगे तो परंपुजनिय स्वामी जी ने मुझे कहा कि सबसे पहली बात तो मेरी तरफ से ये कहना कि नगर रक्षा समीती, ग्राम रक्षा समीती के सभी कारिकरता स्वस्थ हो, निरोगी हो संपुन रूप से, तन और मन से किसी भी बीमारी से ग्रसित ना हो ये उनका पहला संदेश है तो ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ अब आप ये पूचेंगे मुझसे कि हम स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, रोगमुक्त रहें तो इसके लिए क्या करें तो इसके लिए रोज नियमित सबेरे पांच बजे उठकर थोड़ी देर प्राणायाम कर लें थोड़े योगासन कर लें प्राणायाम और योगासन आपको निशुलक रूप में सिखाया जा सकता है कोई बड़ी बात नहीं है रतलाम, नीमच और मंसौर तीनों ही इस्थानों पर भारत स्वाविमान के कारी करता है पतंजल योग पीट के योग सिक्षक है वो आपके बीच में आकर योग की कक्षाएं ले सकते है और आप सब को ये सब बहुत अच्छे से सिखा सकते है हमारे माननिय शरी वेद प्रकाश शर्मा जी योग में बड़े अच्छे पंडित है प्रानायाम बहुत अच्छे से जानते है खुद करते हैं सिखाते रहते हैं यह सीखने की ललक थोड़ी पैदा हो जाए तो सिखाने वालों की कोई कमी नहीं है भारत में लकबग 11 लाख योग सिखशक है जो प्रतिदिन निशुलक रूप से योग कक्षाएं लेते हैं और आपके जैसे करोणों लोगों को योग और प्राणायाम सिखाते हैं तो आप ये थोड़ा सीख लीजे, बहुत आसान है, सांस को कैसे भरना है, सांस को कैसे निकालना है, छोटा छोटा प्रयासों से भस्तरि का कपालभाती, अनलोम, विलोम, उदगीत, प्रणव, ये पांसाथ प्राणायाम आप नियमित करते रहें, निश्चित रूप से आप निरोगी हो जाएंगे, क्योंकि करोणों भारतवासी ये प्राणायाम करके निरोगी हो चुके हैं, जिनको बलड प्रेशर रहता था ब 20-20 साल से, जिनके हिरदय में 3-3 ब्लॉकेज थे, डॉक्टरों ने जिनका कह दिया था कि बचने की दूर दूर तक संभावना नहीं, जो कैंसर के मरीज थे, अर्थराइटिस में जो बिस्तर पर हमेशा पड़े रहते थे, उठ नहीं सकते थे, ऐसी गंभीर बीमारियों के बहुत सारे लोग इस देश में निरोगी हो चुके हैं, थोड़ा सा योग, थोड़ा सा प्राणायाम करके, तो परंपुजनिय स्वामी जी का पहला आपके लिए संदेश है, कि आप नियमित रूप से थोड़ा योग करें, थोड़ा प्राणायाम करें, स्वस्थ बनें, औ और आप स्वस्थ होंगे, तो आपका परिवार भी स्वस्थ होगा, स्वस्थ परिवार सुखी परिवार होता है, और जो आदमी सुखी होता है, वो दूसरों को सुख दे सकता है, दुखी आदमी कभी भी किसी को सुख नहीं दे सकता, तो आप सब ग्राम रक्षा समीती, न कश्चित दुख भाग ववेत हम सब सुखी बने ये तभी संभव है जब निरोगी होंगे और निरोगी होने के लिए बहुत आसान तरीका है सुबह थोड़ा आदा घंटे 45 मिनट अगर हो सके तो एक घंटे का प्राणायाम और योग अगर आपके घरों में टेलिवीजन की व रुकावट के ये योग और प्राणायाम सिखाते हैं वो आप आस्था चैनल खोलकर कभी भी बैठके देख सकते हैं चैनल पर देख कर टीवी पर देख कर सुन सकते हैं और आपारे योग सिक्षकों से सीख सकते हैं दूसरा संदेश परंपूजी निये स्वामी जी ने जो दिया है आप सभी के लिए वो ये कि नगर रक्षा समीती ग्राम रक्षा समीती के सभी कारिकरता पूरी तरह से व्यसन मुक्त हो उनके जीवन में कोई व्यसन नहो बीडी न पियें सिगरेट न पियें गुटका न स्वामी जी ने ये दूसरा संदेश दिया है उनका ये कहना है कि अगर आप व्यसन में फसेंगे तो आप समाज में कोई आदर्श प्रस्तुत नहीं कर सकेंगे और अगर आप समाज में आदर्श प्रस्तुत नहीं कर सकते तो कोई आपकी बात सुनेगा नहीं मानेगा नहीं इसलिए आप से स्वामी जी ने कहा है कि आप पूरी तरह से व्यसन मुक्त हों शराब ना पियें, गुटका ना खाएं, बिली सिगरेट ना पियें, तंबाकू ना खाएं किसी तरह की कोई जहरीली दवा का कश ना लेना शुरू करें और अगर ले रहे हैं, या ऐसा कोई व्यसन कर रहे हैं तो जल्दी से जल्दी इस व्यसन से आप मुक्त हो जाएं, ये बहुत आवश्चक है आपके लिए आप ये कहेंगे, कि हम तो बहुत सारे ऐसे कारे करता हैं, जो व्यसन नहीं करते उन सबको मैं बधाई देता हूं, शुपकामना देता हूं, जिनोंने अपने जीवन में सब तरह के व्यसन छोड़ दिये हैं लेकिन जो छोड़ नहीं पाए हैं, उनके लिए ईश्वर से प्रार्थना करता हूं, कि जल्दी से उनके मन को इतनी शक्ती मिले कि वो इस व्यसन को छोड़ सके मैं एक छोटी सी दवा आपको जरूर बता सकता हूं, अगर आप मैंसे कोई लोग ऐसे हों जो ये कहें, कि हम व्यसन छोड़ना चाहते हैं, छूटता नहीं है बहुत लोग मुझे ये कहते हैं, कि बार बार हमें मालूम है कि ये गुटका खाना अच्छा नहीं है, लेकिन तलब उट जाती है, क्या करें? बार बार लगता है कि ये बीडी सिगरेट पीना अच्छा नहीं है लेकिन तलब हो जाती है तो क्या करें हमें मालूम है कि शराब पीना अच्छा नहीं है लेकिन तलब आ जाती है तो क्या करें तो आपको बीडी सिगरेट की तलब ना आए, गुटका खाने की तलब ना लगे, तंबाकू खाने की तलब ना हो, शराब पीने की तलब ना हो, इसके लिए एक छोटा सा उपाए बताता हूँ, जो बहुत आसान है, आप आसानी से कर सकते। पहला उपाए तो ये है, कि जिनको बार-बार तलब लगती है, और जो अपनी तलब पर कंट्रोल नहीं कर पाते, नियंत्रन नहीं कर पाते, इसका माने उनका मन कमजोर है। दाहिनी नाक बंद कर दो, और खाली बाई नाक से सास भरो और छोडो, जिसको हम लोग चंदरनाडी कहते हैं, उसको सक्रिय कर दो, जितनी ज़्यादा सक्रियता आपके चंदरनाडी की होती जाएगी, मन की शक्ति आपकी अपने आप बढ़ती चली जाएगी, और आप इतन संकल्प वान हो जाएंगे, जो आसानी से कोई भी बाद ठान लेंगे, तो उसको बहुत आसानी से कर डालेंगे, ये एक तरीका है, बहुत आसान है, ये भी प्राणायाम का ही तरीका है, दूसरा एक तरीका है, कि आपके घर में एक आयुरवेदिक आउशदी है, जिसको सब जानते हैं और पहँचानते हैं हम उसका बहुत इस्तेमाल करते हैं लोगों का व्यसंद छोड़वाने में और उस ओशदी का नाम है अद्रक अद्रक हम सब के घर में है इस अद्रक के टुकड़े कर लो छोटे छोटे उसमें नीवू निचोड़ दो थोड़ा सा काला नमक मिला लो और इसको धूप में सुखा लो सूरज की धूप में इसको सुखा लो सूखने के बाद जब इसका पूरा पानी खतम हो जाए ये अद्रक के टुकड़े हमेशा अपनी जेब में डाल के रखो जब भी दिल करे कि तंबाकू खानी है गुटका खाना है बिली सिगरेट पीनी है तो आप एक अद्रक का टुकड़ा निकालो मूँ में डालो उसका चूसने का काम शुरू कर दो और ये अद्रक ऐसी अद्वुचीज है इसको दांत से काटो मत तो सबेरे से शाम तक ये मुँ में आपके सुरक्षित रहता है इसको चूसते रहो आपको गुटका खाने की यादी नहीं आएगी आपको बीडी सिगरेट पीने की तलब ही नहीं आएगी और दारू की तलब भी छूट जाएगी बहुत आसान है कुछ भी मुश्किल नहीं है फिर से बता देता हूँ अद्रक ले लो छोटे टुकडे कर लो नीवू निचोड लो फिर उसमें काला नमक मिला लो धूप में सुखा लो सुखाने के बाद वो तैयार हो गया तैयार होके इसको जेव में रखो पुढिया बना के रखो डिबबी में रखो जैसे भी है जेव में रखो जब दिल में तलब उठे बीडी पीना, सिगरेट पीना दारू पीना, गुटका खाना एक गुटका, मने एक टुकड़ा इस अदरक का निकाल के जीब पे रखो चूसना शुरू कर दो जैसे ही वो रस आपके लार में घुलना शुरू हो जाएगा आप देखना इसका चमतकारिक असर होगा आपको फिर गुटका, बीडी, सिगरेट तंबाकू, दारू, यादी नहीं रहेगी सबरे से शाम तक चूसते रहो और जो दो चार, दस दिन पंद्रे दिन, बीस दिन लगातार कर लिया, तो हमेशा के लिए व्यसन आपका छूट जाएगा आप बोलेंगे ये अद्रक में ऐसी क्या चीज़ है ये अद्रक में एक रसाइन एक तत्व है, जिसको हम रसाइन शास्तर की भाशा में केमिस्ट्री में कहते हैं सल्फर, अद्रक में सल्फर बहुत अधिक मातरा में है जब हम अद्रक चूसते हैं तो वो सल्फर है, जो अद्रक का निकल के हमारी लार के साथ मिलके अंदर जाने लगता है और ये सल्फर जब खून में घुलने लगता है तो ये सल्फर कुछ ऐसे शरीर में हार्मोंस को, कुछ ऐसे अंदर अंतेसावी ग्रंतियों को सक्रिय कर देता है, जो व्यसन नहीं करने के लिए आदमी को प्रेडित करती है। की गुठके की तंबाको की। तो सल्फर की मातरा आप पूरी कर दो बाहर से, ये तलब खतम हो जाती है। इसका मैंने हजारों लोगों पर परिक्षण किया है और बहुत अच्छे सुखत परिनाम है। बड़ी आसानी से बिना किसी खर्चे के शराब छूट जाती है, बिली सि भरपूर मातरा में दिया है, बहुत सस्ता है। इसी सल्फर को होमियोपैथी की दवा के दुकान पे भी आप प्राप्त कर सकते। आप कोई भी होमियोपैथी दवा की दुकान पे चले जाओ और उस दवा बेचने वाले विक्रिता से ये कहो कि मुझे सल्फर नाम की दवा दे दो, वो दे देगा आपको एक छोटी सी शीशी में भरके दे देगा, और सल्फर नाम की दवा होमियोपेथी में पानी के रूप में आती है प्रवाही रूप में आती है, जिसको हम लोग डाइल्यूशन कहते हैं अंग्रेजी में तो ये पानी जैसी आएगी दिखने में ऐसा ही लगेगा कि जैसे ये पानी है वो दवा एक छोटी सीशी में ले लो पांच मिली लीटर दवा की सीशी पांच रुपए में आती है और उस दवा का एक बून जीप पे डाल लो सवेरे सवेरे खाली पेट फिर अगले दिन और एक बून डाल लो सवेरे सवेरे खाली पेट और तीसरे दिन एक बून डाल लो सवेरे सवेरे खाली पेट बस तीन बार अगर आपने एक एक बून डाल ली तो पचास से साथ प्रतिशत लोगों की दारू, बीडी, सिगरेट तो तीन खुराक में ही छूट जाती और जो ज़्यादा पियककड है हाँ ऐसे भी है ना जिनकी शाम बिना पिये गुजरती ही नहीं उसके बिना तो उनका काम चलता ही नहीं तो उनको ये निवेदन है कि ये सलफर नाम की दवा को हर हफ़ते एक बार ले लिया करें आज ले लिया, पांच-छे दिन बाद फिर ले लिया, फिर पांस-साथ दिन बाद ले लिया, हफ़ते में एक-एक बार लेते जाएं तो डेड़ दो महीने में बड़े-बड़े प्यक्कडों की दारू छूट जाती है मैंने ऐसे-ऐसे लोगों की दारू छुडवाई है जो सवेरे सोकर उठने से पीना शुरू करते थे और रात तक सोने तक पीते रहते उनकी भी दारू छूट गई है बस इतना ही है कि दो-तीन महिने का समय लगा है तो ये सल्फर दवा अदरक में भी है बाजार में मिलती है होमियोपेथी की दुकान पे अब इस दवा को जब आप खरीदोगे तो दुकानदार आप से एक सवाल पूछेगा वो पूछेगा कितनी ताकत की दवा दू कितनी पूटेंसी की दवा दू तो जब आप लेना इस सल्फर को तो उस दुकानदार से कह देना दो-सो ताकत की दे दो दो-सो पूटेंसी की दे दो सल्फर दो-सो यही उसका पूरा नाम है दो-सो संख्या है जिनकी दारू है तो उनके लिए यही सल्फर की एक हजार ताकत की दवा ले लेना एक हजार पोटेंसी की तो सल्फर दो सो और सल्फर एक हजार और अगर आप सब ग्राम रक्षा समीती की तरफ से बोतल खरीद लो इसकी बहुत सस्ती आती है ऐसे खरीदोगे तो पांच रुपई में पांच मिली लीटर है और बड़ी बोतल खरीद लो ढई सो मिली लीटर की या साड़े चार सो मिली लीटर की वो डेड़ दो सो रुपई की आती है और एक बोतल सल्फर दवा में दस हजार लोगों की शराव आसनी से छूट जाती है मातर एक बोतल में और वो बोतल कितने की है सवा दो सो डाही सो रुपई की और दस हजार लोगों के लिए वो काम आ जाती है और कभी कभी इस दवा को और अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना हो तो एक बूंद सल्फर को पानी में डाल देना जो पीने वाला पानी है और वो पानी जो शरावी लोग हैं जो पियकड लोग हैं जो व्यसन करने वाले लोग हैं उनको पिला देना ये पानी में और अच्छे से काम करती है कई बार तो मैंने ऐसा भी किया है कि एक बाल्टी पानी ले लिया उसमें एक बून डाल दिया अब वो पूरा पानी ही दवा हो गया उसमें से एक एक चम्मच पिला दिया लोगों को तो भी व्यसन उनके छूट जाते हैं तो एक बिता दिया मैंने आपको अदरक उसका इस्तेमाल करना है व्यसन छोड़ने के लिए और दूसरा बता दिया मैंने आपको सलफर जो होमियोपेथी में है एक दो सो ताकत की एक एक हजार ताकत की और पहली बात जो सबसे पहले मैंने बताई कि मन को थोड़ा मजबूत कर लो तो बाईनाक से सांस लेना बाईनाक से सांस निकालना पांच मिनट रोज सुबेरे भी अगर आपने कर लिया तो आपके जीवन से सब तरह के कमजोरी मन की खतम हो जाएगी और व्यसन छोड़ना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा तीसरा और आखरी संदेश जो स्वामी जी ने दिया है और उन्होंने कहा है कि ये बात आप सबको मैं जरूर कहूँ स्वामी जी ने कहा कि आप अपने जीवन में हिंदू हैं या मुसल्मान सिख हैं या ईसाई जैन हैं या बौद ये सब अपने घर तक सीमित रखो हम हिंदू हैं कोई मुसल्मान हैं कोई सिख हैं कोई इसाई हैं कोई जैन हैं कोई बौद हैं ये सब हमारे व्यक्तिकत जीवन तक सीमित रखो अपने घर तक सीमित रखो जब आप ग्रामरक्षा समीती का काम करने के लिए निकलो तो आप सब भारतवासी हो और भारतिय हो सिर्फ इतना ही याद रखो काम करने के लिए हम जब घर के बाहर निकल गए तो हम सब भारतिय हैं घरों के अंदर जब तक हम हैं तो पूजा पद्धतियां हमारी सब की अलग-अलग हैं कोई हिंदू तरीके से पूजा करेगा, कोई मुस्लिम तरीके से करेगा, कोई जैन होगा, कोई बौद्ध होगा तो घरों के अंदर हम हिंदू सिख इसाई, जैन, धर्म, बौद्ध धर्म पालने वाले व्यक्तिकत लोग हैं घर के बाहर निकलते ही हमें भूल जाना है कि हम हिंदू हैं कोई मुसल्मान है कोई जैन है कोई बौध है हमें एक ही बात याद रखनी है कि हम सब भारतिये हैं भारत माता के सुपुत्र हैं भारत माता की सुपुत्रियां हैं भारत माता हम सब की माता है, हम आपस में भाई बहन है, तो मिलकर अपने भारत माता की रक्षा करनी है, मिलकर अपने भारत माता की सुरक्षा करनी है, भारत माता पूरा देश, उस पूरे देश में आपका एक राज्य, आपके एक राज्य में आपके छोटे छोटे कुछ जिल जिलों में आपके छोटे छोटे गाउं और गाउं में छोटे छोटे महले ये हर छोटी इकाई भारत माता की ही इकाई है आपके गाउं का महला हो या शहर का महला हो ये एक छोटी इकाई है भारत माता की तो इन सब छोटी छोटी इकाईयों की रक्षा हमें करनी है इसी के लिए ये ग्राम सुरक्षा समीती या नगर सुरक्षा समीतियों का गठन हुआ है ये संकल्फ हमें लेके काम करना है कि हम भारतवासी हैं अपनी भारत माता की भूमी की एक एक इंच जमीन की रक्षा हमें कर अपरादियों से उन सब लोगों से जो देश को तोड़ने के काम में लगे हैं विगटन करना चाहते हैं इस देश को नुकसान पहुचाना चाहते हैं तरीके उनके कुछ भी हो हमें उनके तरीकों को नाकामियाब बनाना है असफल बनाना है और अपने संकल्पों को सफल बनान हैं और सार्थक बनाना है स्वामी जी के ये तीन संदेश हैं आपके लिए पहला संदेश कि आप सब निरोगी हों रोगमुक्त हों चिकित्सा पर आपको कोई पैसा खर्चना करना पड़े ज्यादा दवाएं आपको ना खानी पड़े उसके लिए योग प्राणयाम करें दूसरा संदेश स्वामी जी का आप व्यसन मुक्त हों किसी भी तरह के व्यसन में नाफस हैं और तीसरा और आखरी संदेश स्वामी जी का कि हम सब सार्विनिक जीवन में भारतिय बने व्यक्तिकत जीवन में हिंदू मुसल्मान कुछ भी हो भारती होकर इस देश के लिए काम करें ये तीन संदेश स्वामी जी ने कहा था कि जरूर मैं दूँ आपको जब रतलाम जाओं तो ये मैंने स्वामी जी के संदेश आपको दिये अब स्वामी जी के संदेश को बढ़ाते हुए एक बात में और कहना चाहता हूँ मेरी तरफ से कि आप अगर निरोगी और रोगमुक्त होना चाहते हैं और उसके लिए योग प्राणायाम एक साधन आपके पास है एक दूसरी छोटी सी बात और कहना चाहता हूँ आपको उसको जोडते हुए कि हमारे योग और प्राणयाम की जो सिक्षा हम लेते है न वो अश्टांग योग के सूत्र वाली है पतंजली योग दर्षन में ये दर्षन की बात है सिद्धान्त जो है वो अश्टांग योग के हैं मानि आठ अंग है उसके योग के और इन आठ अंगों में जो सबसे पहले दो अंग है वो यम और नियम हैं तो यम नियम का पालन हम करते हुए योग आसन प्राणायाम आदी करते हैं तब इसका पूरा लाव होता है तो मैं आपको आपकी जिन्दगी के लिए छोटे छोटे चाहता हूँ और ये चार नियम का पालन आप सब करिए मैं आपको विनमरता पूरवक लेकिन विश्वास से कहता हूँ कि ये चार नियम का जो भी पालन करेगा जिंदगी में बीमारी और रोग उसको कभी आएंगे नहीं परम पुझनिये स्वामी रामदेव जी खुद 40-45 साल से इन चार नियमों का पालन करते हैं आप भी अगर ये पालन करेंगे तो बहुत आच्छा होगा मैं भी करता हूँ मेरे जीवन मैं पिछले 15 वर्षों से योग प्राणायाम करता हूँ उसके साथ कुछ नियम मैंने बनाए हैं वो नियम का पालन करता हूँ और वो ही नियम आपको बताना चाहता हूँ स्वामी जी पालन करते हैं मैं करता हूँ हमारे लाखों योग सिक्षक करते हैं और इन नियमों का पालन करने से हमको इतना लाब हुआ है कि कभी बीमारी आती नहीं पंद्रे साल से मैंने हर बार मेरा बीपी चेक किया नॉर्मल है, शुगर नॉर्मल है, ट्राइगलिस्राइट्स नॉर्मल है कॉलिस्ट्रोल नॉर्मल है पिछले पंद्रे साल में कभी सर्दी जुकाम भी नहीं हुआ गला भी नहीं बैठा, कभी हॉस्पिटल नहीं देखा, कभी डॉक्टर के पास नहीं गए क्योंकि जरूरत नहीं पड़ी और वो जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि हम निरोगी हैं, स्वस्थ हैं ये निरोगी और स्वस्थ होने के लिए आयुरवेद की एक छोटी सी जानकरी आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ आयुरवेद में ये कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को निरोगी होना है रोगमुक्त होना है तो अपने जीवन में तीन बातों का ध्यान रखे अपना वात, पित और कफ तीनों का संतुलन रखे वो तीन तरह के दोश हैं हमारे शरीर में वात, पित, कफ आपने सुना होगा ये त्री दोश आधारित शरीर है जब वात बहुत बिगड़ जाता है तो असी से जादा रोग आते है जब पित बहुत बिगड़ जाता है तो लगबग 46 से 50 रोग आते है और जब कफ बिगड़ जाता है तो 28 रोग आते है और वात, पित, कफ तीनों बिगड़ जाएं तो 148 रोग आते है सरदी खासी जुकाम से लेकर और कैंसर तक जो आखरी रोग माना जाता है ये सब वात, पित, कफ के बिगड़ने का खेल है तो इस देश के आयुरवेद, चिकितसा के सबसे महान लोगों में से कुछ नाम आप जानते हैं जैसे चरक रिशी, जैसे शुशुर्त रिशी, ऐसे एक रिशी हुए बागवट बागवट रिशी ने एक पुस्तक लिखी है, उसका नाम है अश्टांग हिर्देम और एक पुस्तक लिखी है, उसका नाम है अश्टांग संग्रहम इन दोनों पुस्तकों में उन्होंने साथ हजार नियम बताए हैं उन में से चार बताता हूँ अच्छे लगें तो आज से ही पालन करो और दूसरों को भी बताओ ताकि कोई भी इन नियमों का पालन करे तो बीमार ही ना पड़े ये चारों नियम है वात, पित और कफ को संतुलित रखने के लिए अब वात, पित, कफ तीनों एक साथ आपके संतुलित रहें तो उसके लिए पहला नियम है खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना ये पहला नियम है आप बोलेंगे ये तो बड़ी मुश्किल बात है खाना खाते ही पानी पीते हम तो सब के सब और बिना पानी पीए खाना ही नहीं खाते कई लोग तो खाने से ज़्यादा पानी पीते खाना कम खाते हैं पानी ज़्यादा पीते ये खाना खाने के बाद पानी कभी भी नहीं पीना क्योंकि महर्शी बागवट कहते हैं भोजन अंते विशम वारी मानि भोजन के अंत में पानी पियो तो जहर के पीने के जैसा है इसलिए वो कहते हैं कभी भी खाने के तुरंद बाद पानी मत पियो अब आप मुझे पूछोगे क्यों नहीं पिये कारण बता दो कारण मैं बताना चाहता हूँ सरल भाशा में हम जब खाना खाते हैं तो पेट में सारा खाना इकठा होता है पेट में एक इस्थान होता है उसको हम कहते हैं जठर संस्कृत में हिंदी में जठर कहते हैं अंग्रेजी में उसको एपिगैस्ट्रियम कहते हैं हिंदी में कुछ लोग उसको आमाशय भी कहते हैं ये जठर छोटा सा इस्थान है, आपके पेट में ना भी है ना, उसके लेफ्ट साइड में, बाईं तरफ छोटा सा इस्थान है, सारा खाना आपका इसी स्थान पर आता है, जो भी आप खाते हो, रोटी, चावल, दाल, सबजी, दूद, दही, कुछ भी खाओ, सब कुछ जठर में आता है, अब जठर में जैसे ही खाना इकठा होता है, तो उसमें आग जलती है, और उस आग को कहते हैं जठर अगनी, मिला के बोल देते हैं जठर अगनी, आप जैसे ही खाना खाते हो, पेट में जठर में अगनी जलती है, वो अगनी खाने को पचाती है, और अगनी खाने को ऐसे ही पचाती है जैसे रसोई घर की अगनी खाने को पकाती है आपके रसोई घर में आप अगनी जलाओ उसके उपर दूद रख दो दूद में थोड़ा चावल डाल दो अगनी जब तक जलती रहेगी खीर तब तक बनती रहेगी आप घर में अगनी जलाओ उसके ऊपर पानी रख दो उसमें डाल डाल दो डाल की पकने की क्रिया तब तक चलेगी जब तक अगनी जलेगी ऐसे ही पेट में होता है जैसे ही आपने खाना खाया पेट में अगनी जलती है और जब तक अगनी जलती है तो खाने के पचने की क्रिया चलती जैसे रसोई घर में खाना पकाते हैं वैसे ही पेट में भी खाना पकता है इसी को हम पचने की क्रिया कहते हैं अंगरेजी में उसको डाइजेशन कह देते हैं तो आप ने खाना खाया पेट में अगनी जल गई अब वो खाने को हजम करेगी पचाएगी अब मुझे एक प्रश्ण का उत्तर दो आप कि जैसे ही आपने खाना खाया पेट में अगनी जल गई और वो खाने को पचा रही है तुरंत आपने गट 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 पानी पी लिया और खूब ठंडा पानी पी लिया बरफ मिलाया हुआ पानी पी लिया फ्रिज का पानी पी लिया क्या होने वाला है अगनी जलेगी की बुझेगी अगनी के उपर पानी डालो तो अगनी और पानी की दोस्ती नहीं है दुश्मनी है पानी अगनी को बुझा देता है तो आपने खाना खाया अगनी जली पीछे से गड़गड पानी पी लिया अब अगनी शान्त हो गई अब खाना पचेगा नहीं तो वो पेट में पड़ा पड़ा सड़ेगा और सड़ा हुआ खाना सो से जादा विश पैदा करेगा और वो सौविश आपकी जिन्दगी को नरक बना देंगे और जिन्दगी भर आप बीमार पड़े रहेंगे आपको मालूम है कई लोग कहते हैं मुझे पेट में बहुत गैस बनती है ये गैस उनी को बनती है जिनका खाना हजम नहीं होता कोई लोग कहते हैं कि मुझे पेट में जलन होती है ये जलन उनी को होती है जिनका खाना पचता नहीं कोई कहते हैं कि मेरे पेट में एकदम गुम हो जाता है फूल जाता है ये सब वो लक्षण हैं जब खाना पचता नहीं तो खाना पचेगा नहीं, तो सड़ेगा, सड़ेगा तो विश पैदा करेगा, और वो विश आपको बीमार करेंगे, इसलिए महर्शी बागवट्ट ने कहा, खाना खाते ही पानी मत पियो, समझ में आया, फिर आप बोलोगे कितनी देर तक नहीं पियें, कम से कम एक घंटे त एक घंटे बाद पानी पियो, आप बोलोगे जी एक घंटा क्यों, यह जो अगनी जलने की क्रिया है, यह लगवग एक घंटे तक ही चलती है पेट में, उसके बाद अगनी अपने आप शान्त हो जाती है, उसके बाद पानी पी लो, तो खाना अगर दस बज़े खाया, तो ग्यारे बजे पानी पीओ, ग्यारे बजे खाया, तो बारे बजे पीओ, बारे बजे खाया, तो एक बजे पीओ, एक घंटे बाद पानी पीओ, अब आपके मन में ये सवाल आ सकता है, कि खाना खाने के पहले पी लें क्या, हाँ पीलो, 40 मिनट पहले पेट भर के पानी पीलो, 10 बजे खाना खाना है 9 बज के 20 मिनट पे खूब पानी पीलो जितना पी सकते हो 11 बजे खाना खाना है 10 बज के 20 मिनट पे पीलो खूब पानी पीलो 40 मिनट पहले आप और एक सवाल पूछ सकते हो कि अच्छा ठीक है खाने के बाद पानी तो नहीं पीएंगे कुछ और पी सकते हैं क्या पानी को छोड़ कर तो उसके लिए बागभटी जी कहते हैं कि खाने के तुरंत बाद अगर पीना है तो दही की लसी पीओ मठा खाने के बाद अगर तुरंत पीना है तो फलों का रस पीओ गन्य का रस पीलो संत्रे का रस पीलो नहीं तो सबसे सस्ता रस है मीबू का ही रस पीलो शिकंजी बना के पीलो वो तो सबसे सस्ता है तो खाना खाने के बाद या तो दही की लसी पीओ या रस पीओ और एक तीसरी चीज है दूद पी सकते तो खाने के तुरंद बाद पीना है तो दही की लसी या मठा खाने के तुरंद बाद पीना है तो कोई फल का रस खाने के तुरंद बाद पीना है तो दूद पानी एक घंटे बाद पियो और अगर एक बात ध्यान रखो तो अच्छा है कि सबेरे खाना खाते हैं जिसको हम breakfast कहते हैं नाश्ता तो फलों का रस पीना अच्छा दुपैर को खाना खाएं तो लसी और मठा पीना अच्छा और रात का खाना खाएं तो दूद पीना अच्छा जो लोग इस नियम का पालन कर सकते हैं जिंदगी में कभी भी असी रोग उनको नहीं हो सकते वात्पित्तकफ तीनों ही इस एक छोटे से नियम से संतुलित रहते हैं तो ये पहला नियम मैंने आपसे कहा दूसरा नियम एक और है और वो नियम ये है कि पानी कभी भी पियो घूट घूट भरके पियो जैसे गरम चाए पीते हैं गरम कॉफी पीते हैं गरम दूद पीते हैं एक एक घूट भरके एक एक सिप करके ऐसे ही पानी पीने की आदट डालो ये मूँ में एक बार गिलास लगा लिया गटा-गट उसको खाली कर दिया ये तरीका गड़ बढ़ है एक गूट पानी दो गूट पानी एक बार में उतना ही पिऊ आप बोलोगे ये क्या चक्कर है बात ऐसी है कि एक एक गूट पानी जब हम पीते है तो मूँ की लार पानी के साथ मिलकर पेट में अंदर जाती है और ये जो मूँ की लार होती है ये च्छारी होती है और पेट में हमेशा अमल बनता रहता है तो एक गूट पानी पिया मूँ की लार इसके साथ अंदर गई दो गूट पिया और ज़ादा गई बार बार लार अंदर जाएगी तो च्छार पदार्त पेट के अमल के साथ मिलेगा पेट में अमल बनता है मूँ में लार च्छार ही ये होती है तो ये च्छार को अमल में मिला दिया जाए और ये अच्छे तरीके से मिलकर पेट में जाए तो कभी भी कोई व्यक्ति के पेट को अमलता नहीं होती एसिडिटी नहीं होती और पेट में अमलता नहीं होती तो रक्त में अमलता नहीं होती और जिनके रक्त में अमलता नहीं होती उनकी जिन्दगी में कभी भी वात, पित, कफ के असंतुलन की इस्थिती पैदा नहीं होती इसलिए पानी घूट-घूट करके पीना मैं आपको एक छोटा सा मेरा अब्जर्वेशन बताता हूँ परीक्षन आप भारत देश में या दुनिया में कहीं भी जाओ मनश्य को छोड़कर पशू पक्षियों को देखना शुरू करो वो पानी कैसे पीते हैं, किसी चड़िया को पानी पीते हुए देखो किसी पक्षी को पानी पीते हुए देखो वो चोँच के एक बून के बराबरी पानी उठाता है एक बार में एक बून पान दिलेगा फिर थोड़ी देर चोंच चलाएगा फिर पियेगा फिर दूसरी बून लेगा फिर चोंच चलाएगा फिर पियेगा फिर तीसरी बून एक-एक बून पक्षी पानी पीता है कुत्ते को पानी पीते हुए देखो चाट-चाट के पानी पीता है शेर को पानी पीते हुए देखो चाट-चाट के पानी पीता है जितने जानवर चाट कर पानी पीते हैं जितने पक्षी एक-एक घूट पानी पीते हैं नहीं है वो सब स्लिम और ट्रिम हैं क्योंकि वो इतने होशे आ रहे हैं कि पानी चाट के पीते हैं या घूट-घूट करके पीते हैं अब मुझे ये हैरानी होती है कि ये पशू पक्षियों को कौन सिखाता है वो अपने जन्म से ये ग्यान सीख के आते हैं उनका कोई नहीं है उनके कोई प्रसिक्षन शिविर नहीं लगते फिर भी उनको इतनी अकल है कि पानी घूट-घूट पीना और हम ये मनुष जिनके इतने गुरू इतने विद्याले इतने कॉलेज सीखने वाले सिखाने वाले और हम मूर्खों के मूर गटा-गट गटा-गट पानी पीते रहते हैं तो पानी पीने का तरीका बदल दो घूट-घूट भरके पानी पीओ ये दूसरा नियम है तीसरा नियम है कि जिन्दगी में कितनी भी प्यास लगे ठंडा पानी कभी मत पीओ बरफ डाला हुआ पानी फ्रिज में रखा हुआ पानी वाटर कूलर का पानी ज मैं समझाता हूँ सरल भाशा में पेट तो गरम है अब इसमें ठंडा पानी डाल दिया आपने तो अंदर जगडा होता है और जगडा क्या होता है या तो पानी पेट को ठंडा करेगा या पेट पानी को गरम करेगा अगर पानी ने पेट को ठंडा कर दिया तो पेट के ठंडा होते ही हिरदय ठंडा होता है हिरदय के ठंडा होते ही मस्तिष ठंडा होता है मस्तिष के ठंडा होते ही आदमी ठंडा होता है और आदमी ठंडा होते ही राम नाम सत्य होती है आपको मालूम है जब शरीर ठंडा पढ़ जाता है तो घर में भी नहीं रखते, निकाल के बाहर सडक पर रख देते जो घर आपने बनाया, अपनी महनत से शरीर के ठंडा पढ़ते ही निकाल बाहर करते हैं उस घर में से और फिर चिलाने लगते हैं, लेके जाओ, जल्दी लेके जाओ, इसको जला के आओ माने ठंडे शरीर की इज़त नहीं है तो ठंडा पानी क्यों पी रहे हो भाई बंद कर दो कोई जानवर ठंडा पानी नहीं पीता कोई पक्षी नहीं पीता तो आप ये ठंडा पानी पीना बंद करो, सादा पानी पीना शुरू करो और गर्मी के दिनों में बहुत अगर आपको तकलीफ है तो मिट्टी के घड़े का पानी पी लेना फ्रिज का और बरफ का नहीं पीना ये तीसरा नियम है और चौथा और आखरी नियम है कि आप सबेरे ही सबेरे जब सो कर उठते हो तो सबसे पहले पानी पीओ जैसे ही आपकी आँख खुल गई तो पहले दो तीन गिलास पानी पी लो उसके बाद आप टॉइलेट में जाओ उठते ही पानी पीओगे तो दो फाइदे है पहला फाइदा ये है कि पानी पेट में जाकर बड़ी आथ को साफ करता है और जैसे ही बड़ी आत की सफाई होगी, पेट पे दबाओ पड़ेगा, और आप संडास घर में जाएंगे, दो-तीन मिनट में पेट आपका साफ हो जाएगा, जिनका पेट सुबह एक बार में साफ हो जाता है, उनकी जिन्दगी में कभी रोग नहीं आता, इसलिए सुबह पेट साफ होना जरूरी, और उठते ही पानी पियोगे, तो मू की जो लार है, वो पानी के साथ मिलकर अंदर जाएगी, सुबह पेट में एसिड की मात्रा जादा होती है, इसलिए लार का पेट में जाना बहुत जरूरी है, इसलिए सुबह उठते ही पानी पीना बहुत जर तीसरा नियम, कभी भी जिन्दगी में ठंडा पानी नहीं पीना और चौथा और आखरी नियम, सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पीना चार नियमों का पालन जो भी अपने जीवन में कर सकता है वो वात, पित, कफ तीनों को संतुलित रख सकता है और जिसका वात, पित, कफ संतुलित है उसके जीवन में बीमारी नहीं आती है और जो बीमार नहीं पढ़ते हैं वो स्वस्थ और तंदृस्थ और सुखी रहते हैं उनकी जिन्दगी का खर्चा कम होता है और देश का भी बहुत सारा पैसा बचता है आपको शायद मालूम है या नई एक साल में हम जब बीमार पढ़ जाते हैं भारतवासी तो साल का करीब छे लाख करोड रुपया हमारा खर्च हो जाता है उन बीमारियों का इलाज करने इसलिए इतना पैसा फाल्तू में हम खर्च करें हर साल छे लाख करोड ये बहुत बड़ी रकम है इस से बहतर ये है कि हम बीमार ही नहीं पढ़ें और स्वस्त रहें सुखी रहें और ये छे लाख करोड का जो खर्चा हम करते हैं बीमार पढ़ने पर अक्सर ये ऐलोपैथी की दवाएं काने में खर्च होता है और जो एलोपैथी की दवाएं हम खा रहे हैं जैसे पेरसीटामोल, बेरालगन, बूटाजोन, आक्सिफिन बूटाजोन, एस्पिरिन, डिस्पिरिन, नोवालजिन ये सब ऐसी खराब दवाएं हैं जो दुनिया के देशों में 20 साल पहले बंद हो चुकी है भारत में धडले से बिक रही हैं और हमको बीमारियों से ज़्यादा गंबीर बीमारियों में फसा रही है ज़्यादातर दवाएं जो आप खाते हो वो किड्नी खराब कर देती हैं, लीवर खराब कर देती हैं आतों में घाव कर देती हैं, विकलांगता आ जाती है पैरलीसिस हो जाता है, ब्रेन हैमरेज हो जाता है, हर्टटेक का जाता है दुनिया में लगबग समय 84,000 दवाईं बिकती है और आपको सुनकर हेरानी होगी अन में से मात्र 117 दवाईं हैं जो काम की हैं बाकी सब बेकार की दवाईं हैं उन बेकार की दवाओं को खाकर हम 6 लाग करोड खर्च करते हैं ये बहुत दुख और अफसोस की बात है और ये 6 लाग करोड का खर्चा समाज के वो लोग करते हैं जिनको जिन्दगी में हर समय अपना आर्थिक इस्थिती को देख के चलना पड़ता है जिनकी आमंदनी बहु जाता है किसी के घर के गहने गिरवी रख जाते हैं किसी को करज लेना पड़ जाता है किसी को करज लेकर दुबारा करज लेना पड़ जाता है मैंने इस हिंदुस्तान में पिछले 15 साल के प्रवास में देखा कि गाओं गाओं के गरीब किसान करज ले लेकर ये महंगी दव प्रमाएं खाकर इलाज करते हैं डॉक्टरों को पैसा देते हैं दवा कम्पनियों को देते हैं और वो पैसा फिर इस देश में से दूसरे देश में चला जाता है क्योंकि अक्सर ये दवाएं बनाने वाली कम्पनियां विदेशी होती है तो हम 6 लाग करोड खर्च करें अपने खून पसीने की कमाई का उससे अच्छा ये है बीमार ही ना पड़ें दवा खाने की जरूरत ही ना पड़ें तो हम सुखी रहें स्वस्त रहें तो योग प्रणायाम करें चार नियमों का जीवन में पालन करें बहुत आसान है आपके ल हैं गाउं में आप खेती करते होंगे ऐसा मेरा विश्वास है खेती करने वाले किसानों के सामने आजकल इस देश में एक बहुत बड़ा संकट आया है वो संकट ये है कि किसानों की जिन्दगी में कर्ज बढ़ता ही चला जा रहा है मैंने अभी थोड़े दिन पहले एक अध्यन किया था महराश राज्य में और वो अध्यन ये था कि हिंदुस्तान के जो किसान है भारत के जो किसान है इनके जीवन में खर्चे की इस्थिती क्या है तो उसके लिए कुछ गाउं में में घूमा था कुछ परिवारों में सबसे बड़ा खर्चा है खेती का और खेती में सबसे बड़ा खर्चा है यूरिया और डिएपी का मैंने हरे एक किसान के घरगर में जाके आंकड़े इकठे किये तो पता चला कि कोई किसान अगर 100 रुपई खर्च कर रहा है जिन्दगी में तो 60 रुपई का खर्चा यूर एक्साक्लोराइट, क्लोरोपाईरी फॉस, डाइक्रोमेट, मोनोक्रोटो फॉस, बीसियों किसम की जहरीली दवाएं छिड़क छिड़क कर हम हमारे किसान की जिंदगी का इंकम का 20 प्रतिशत खर्च कर देते हैं। किसान खेती करते हैं, एक साल में 21 करोड़ टन अनाज पैदा करते हैं, भारत के किसान, गेहु, चावल, चना, दाल, मटर, सम मिलाकर 21 करोड़ टन, इस 21 करोड़ टन अनाज को बजार में बेचें, तो 10 लाख करोड़ रुपए आता है, अब एक दिन मैंने हिसाब निकाला कि य 21 करोड़ टन अनाज बेचकर, ये जाता कहाँ हैं, किसानों की एक साल की पूरी आमंदनी 10 लाख करोड़ की है भारत देश, और जो किसान जानवर पालते हैं, गाए बेल भैस पालते हैं, और उसका दूद बेचते हैं, उनकी आमंदनी और 5 लाख, 3 लाख करोड़ की है, और अब 15 लाख करोड़ की आमंदनी अगर किसानों की एक साल में होती है, तो हर किसान को इस देश में लखपती, करोड़पती होना चाहिए, लेकिन कोई भी किसान इस देश में रोड़पती है, बैंक का करजदार है, घर गिरवी रखा हुआ है, ट्रेक्टर गिरवी रखा हु गाय गिर्वी रखी हुई है गहने घर के गिर्वी रखे हुए है ऐसी हालत सब किसानों की है तो मेरे मन में हमेशा ये प्रशनाता था कि आखिर ये इतना उत्पादन करके जो बिक्री होता है ये जाता कहां है पंद्रे लाग करोड फिर मैंने भारत सरकार के अलग-अलग मंत उत्राले को और उनके एक मंत्री को पूछा कि भारत के किसान एक साल में जो खेती में कुल उत्पाद बनाते हैं बाजार में बेचते हैं दूदादी बेचते हैं फल सबजियां बेचते हैं उनकी साल की आमंदनी पंद्रे लाग करोड की है इनके खर्चे का क्या तरीका है वो जरा मुझे जानना है। तो करशी मंत्राले की तरफ से जवाब आया कि किसान जो अपनी कुल आमंदनी करते हैं साल की उस आमंदनी का 4,80,000 करोड तो खर्च हो जाता है यूरिया खरीदने में डी-ए-पी खरीदने में और करीब 2,20,000 करोड खर्च हो जाता है एंडोसलफान, मेलाथियान, पेराथियान जैसी दवाइं करीदने में अब 4,80,000 करोड गया यूरिया डी-ए-पी में 2,20,000 करोड चला गया दवाइं करीदने में 7,00,000 करोड तो ऐसे ही डूब गया किसानों का फिर मैंने पूछा जो बच गया पैसा, वो कहां जाता है तो फिर एक मंत्राले को मैंने प्रशन किया था उनका नाम है कानून और नियाए मंत्राले उनके यहां मेरी चिठी गई तो उनका जवाब आया कि भारत के किसान साड़े तीन करोड मुकद में लड़ रहे हैं किसान साड़े तीन करोड मुकद में लड़ रहे हैं एक किसान वादी है और एक किसान प्रतिवादी है तो साथ करोड परिवार मिलकर यह मुकद में लड़ रहे हैं और ये मुकदमे आज़ादी के 62 साल से चल रहे हैं तारीख पर तारीख पर तारीख तारीख पर तारीख पर तारीख पर तारीख पर तारीख पड़ती ही जा रही है किसानों की जेब से पैसा निकल निकल कर वकीलों की जेब में जा रहा है नियाया धीशों की जेब में जा रहा है मुकदमे का फैसला होता नहीं पैसा किसानों का खर्च होता रहता है मैंने ये साड़े तीन करोड मुकदमों का एक हिसाब निकाला कि एक मुकदमे पर एक वकील अगर पैरवी के लिए खड़ा हो जाए तो पांसो रुपए से कम तो नहीं ही लेता वो नियुनतम और कुछ-कुछ तो ऐसे महापुरुष वकील हैं हमारे देश में जो एक दिन के लिए खड़े हो जाएं पांच लाख रुपए फीस ले लेते ऐसे भी महापुरुष हैं इस देश तो पांसो रुपए सबसे कम और पांच लाख रुपए सबसे जादा मैंने वो हिसाब निकाला तो पता चला किसानों के इन मुकदमे बाजी में हर साल करीब दो लाख करोड का खर चोड़ा है इनस मुकदमे बाजी और मुकदमे कैसे हैं मेरे गाओं का एक मुकदमा है जो मैं देख रहा हूँ मेरे गाओं में दो किसान मुकदमा लड़ रहे हैं उनको 36 साल हो गया मुकदमा लड़ते लड़ते मामला क्या है धाई एकड जमीन का मुकदमा है एक किसान कहता है मेरी है दूसरा कहता है मेरी है 36 साल से केस चल रहा है पहले लोर कोट में चला फिर हाई कोट में चला गया अब वो केस में धाई एकड जमीन मिलने वाली है या तो इसको या तो उसको और मुकदमा लड़ते लड़ते 36 साल में दोनों किसानों की 20 एकड जमीन बिक चुकी है वकील को फीज देने ऐसे होश्यारी के काम हमारे किसान कर रहे है अब भाया फैसला कर लो सवा एकड़ तुम ले लो सवा एकड़ मैं ले लो बात ख़तम हो जाए फाल तू वकील के पास तो ना जाए तो वो दोनों किसान कहते हैं मैं तो चाहता हूँ फैसला कर लो। वकील नहीं होने देता। और वकील क्यों नहीं होने देता। कियोंकि वो क्यों चाहेगा उसकी इंकम खतम हो जाए। तो किसानों की मुकदमे वाजी में जो खर्चा है वो करीब करीब 2,0,0 लाक करोड। अब एक खर्चा और है जो थोड़ी देर पहले में बता रहा था कि बीमार पढ़ जाएं तो डॉक्टर के पास भागें दवाएं खाएं उसमें खर्च करते हैं हमारे किसान धाई तीन ला करोड उसमें खर्च हो जाता है तो बच्चता ही नहीं है कुछ किसानों के हाथ में सारी इंकम आई और चली गई और फिर किसान करजदार हो जाता है तो आप सब किसानों को हाथ जोड़कर एक निवेदन करने आया वो ये कि अगर आप श्रीमंत होना चाहते हैं अमीर होना चाहते हैं समर्द साली होना चाहते हैं गरीबी से बाहर निकलना चाहते हैं तो इसका सबसे सरल उपाय है खर्चा घटाओ और आमंदनी बढ़ाओ दुनिया में अर्थशास्तर का एक सिद्धान्त है कि जो देश अपने खर्चे जितने घटा सकता है वो देश अपनी आमंदनी उतनी ही बढ़ा सकता है जो परिवार अपने खर्चे जितने घटा सकता है वो परिवार उतनी आमंदनी बढ़ा सकता है तो आप सभी किसान परिवारों से निवेदन है विंती है आग्रे है अनरोध है कि आप अपनी जिंदगी के फाल्तू खर्चे घटाओ तो आप बोलोगे कहां खर्चा घटाएं सबसे बड़ा खर्चा है उसी को खतम करो यूरिया का खर्चा इसको घटा दो यूरिया मत खरीदो दूसरा बड़ा खर्चा है D.A.P का ये भी मत खरीदो तीसरा बड़ा खर्चा है कीट नाशक दवाओं का है एंडोसलफान, मेलाथियान वगेरा ये भी मत खरीदो फिर आप बोलोगे तो खेती कैसे करें खेती करने का मैं एक नया तरीका बताता हूँ आप मैं भी खेती करता हूँ आप भी वैसे ही खेती करो पंद्रे साल पहले मैं और मेरे जैसे बहुत किसान यूरिया डिये पी डालके खेती करते थे अब हमने यूरिया डिये पी डालना बंद कर दिया है ऐसे हजारों किसान इस देश में खेती कर रहे हैं जो यूरिया का एक दाना भी खेत में नहीं डालते तो फिर आप बोलेंगे क्या डालते हैं गाए का गोबर डालते हैं भैस का गोबर डालते हैं बैल का गोबर डालते हैं उससे खेती करते हैं फिर आप बोलेंगे ये गाए बेल भैस का गोबर डालने से खेती अच्छी होती है बहुत अच्छी होती है मैं आपको आंकणों से बता सकता हूँ 15 साल पहले जो किसान यूरिया डिये पी डालते थे एक एकड में उनको 30 मीटरिक टन गन्ना होता था अब वही किसान गाए का बेल का भैस का गोबर डालते हैं एक एकड में उनको 90 मीटरिक टन गन्ना होता है तीन गुना जादा होता है 15 साल पहले जो किसान गेहूं पैदा करने के लिए एक एकड खेत में यूरिया डिये पी डालकर 12 कुंटल गेहूं करते थे अब वही किसान 20 कुंटल 22 कुंटल तक गेहूं करते हैं गोबर और गोमूतर डालकर 15 साल पहले जिन किसानों की एक एकड में 2.5 कुंटल का पास आती थी अब गोबर गोमूतर डालकर उनकी 7 कुंटल का पास आती है मानिये उत्वादन अच्छा होता है कम नहीं होता, ज्यादा होता है तो आप बोलेंगे ये गोवर गोमूत्र डाल के खेती कैसे की जाती है इसका एक सरल सूत्र बताना चाहता हूँ जो भी किसान भाई है वो इसको लिख ले अपने कागज पर, अपनी कौपी पर, नहीं तो ध्यान से सुन ले क्योंकि ये सूत्र बताने पतानी कब कौन दुबारा आपके पास आएगा ये सूत्र वो है, जो खेती में उत्पादन तो जादा देगा और खर्चा आपका पूरा घटा देगा यूरिया का एक दाना डालना नहीं पड़ेगा और बहुत अच्छी फसल आपकी पैदा होगी क्या करना है? गोबर डालना है गाय का हो, या बैल का हो, या भैस का हो कितना गोबर डालना है और कैसे डालना है? अभी कई बार हम गोबर डालते हैं तो क्या करते है? गोबर को एकठा करते है एक खड़े में भरते जाते है वो सूखता रहता है फिर जब सूख जाता है तो उठा कर खेत में डाल देते हैं ये सूखा हुआ गोबर मट डालो इससे कोई फाइदा नहीं है गोबर अगर खेत में डालना है तो गीला डालो वो सबसे ज़्यादा फा फटा फट खा लेंगे एक सुखी रोटी दे दू नहीं खा पाएंगे दाल में डाल के दे दू जल्दी खा लेंगे गीली चीज जल्दी हजम होती है मिट्टी को भी और शरीर को भी तो खेत की मिट्टी में गोबर डालो तो गीला करके डालो आप बोलेंगे कैसे करना है एक एकड़ खेत अगर हमारे पास है मान लो तो एक एकड़ खेत के लिए 15 किलो गोवर चाहिए गाय का या बैल का या भेंस का अब 15 किलो गोवर चाहिए और 15 लीटर मूत्र चाहिए गाय का या तो बैल का या तो भेंस का अब आप कहोगे गोवर इकठा करना तो आसान है, मूत्र कैसे इकठा करें, मूत्र इकठा करना भी आसान, गाए बैल भेंस जब मूत्र देते हैं न तो उसका समय एकदम पक्का है, गाए के बचले और बचली को दूद पीने के लिए छोड़ो तुरंत पेशाप करती है, डब अबरों को हम रखते हैं, वहाँ पत्थर बिचा दो, इट बिचा दो, थोड़ा पक्का कर दो, सीमेंट लगा दो, ढाल बना दो, एक नाली बना दो, नाली में खड़ा बना दो, तो जो भी मूत्र गिरेगा वो खड़े में एकठा हो जाएगा, और गाए के मूत्र की, बैल कोई फरक नहीं पड़ेगा, बस उस गड़े में से उठाते रहो, 15 किलो गोवर, 15 लीटर मूत्र, दोनों को मिला लो, हाथ से ही मिला लो, एक प्लास्टिक का ड्रम ले लो, उसमें मिला लो, मिलाने के बाद इसमें एक किलो गुड डाल दो, गुड, और गुड ऐसा डालना जो पुराना हो, जिसको कोई खाता नहो, काला काला हो जाता है, एक दम पानी जैसा, जिसको हम छूना भी पसंद नहीं करते, वो गुड इसमें डाल दो एक किलो, और एक किलो डाल दो कोई भी डाल का आटा या चोकर, चोकर समझते हैं, गेउं का आटा चानने के बाद जो किलता, क्या कहते हैं उसको, चोकर कहते हैं, वो डाल दो एक किलो, या अगर सस्ती डाल हो घर में उत्पादन की हुई, तो उसको पीस के एक किलो डाल दो, तो एक किलो चोकर या एक किलो डाल का आटा, और इसमें डालो एक किलो मिट्टी, मिट्टी कहां से लानी है, पीपल के पेड़ के नीचे की मिट्टी या बर्गत के पेड़ के नीचे की मिट्टी तो एक किलो मिट्टी एक किलो दाल का आटा एक किलो गुड पंदरे लीटर मूत्र पंदरे किलो गोबर ये पांच चीजें एक ड्रम में मिला दो मिलाने के बाद पंदरे दिन इस ड्रम को चाओं में रखो दूप में मत रखना चाओं में पेड़ के नीचे रख दो चाओं में रखने के बाद पंदरे दिन में खाद तयार हो जाएगा फिर इस खाद में 200 लीटर पानी मिलाओ और पानी मिलाके जो गोल तयार हुआ इस गोल को खेत की मिट्टी पे छड़क दो अगर खेत खाली है तो सीधे छड़क दो और खेत में फसल खड़ी है तो पानी के साथ इसको लगा दो फसल में आप पानी देते हो ना उसमें डबे से मिलाते जाओ पूरे खेत में पहुँच जाएगा अब ये खाद गोबर गोमूतर दाल का आटा गोड़ और मिट्टी वाला जो तयार होता है ना ये यूरिया से छे गुना ज़्यादा ताकत वर है हमने इसकी प्रयोग शाला में जाच कराई तो यूरिया डिये पी में जितनी ताकत है मिट्टी को देने के लिए उससे छे गुनी ज़्यादा ताकत इसमें है इसलिए इससे उत्पादन ज़्यादा आता है और इस खाद को हर 21 दिन में खेत में डालते जाओ हर 21 दिन में अगर आपने डाला तो पूरे साल की एक साइकल बन जाती है जैसे तीन महीने की फसल है तो चार बार डलेगा चार महीने की फसल है पांच बार डल जाएगा छे महीने की फसल है साथ बार डल जाएगा हर 21 दिन पर ये खाद डालते जाओ परिणाम क्या होगा मिट्टी बहुत अच्छी हो जाएगी आपके और ये खाद डालने से मिट्टी में केचुए बहुत हो जाते और केचुएं के बारे में आप जानते हैं केचुए मिट्टी में ऊपर नीचे घूमते हैं और मिट्टी को खोदते रहते हैं और केटुए मिट्टी को भुरुबरा बनाते हैं, पोला बनाते हैं, फिर बारिश का पानी जब गिरता है मिट्टी पे, तो एक-एक बून पानी नीचे चला जाता है, अगर केचुए जादा हो, तो पानी पूरा नीचे चला जाता है, मानि बहकर बेकार नहीं जाता है, और क केचुएं जादा है ना, तो केचुएं क्या करते हैं, मिट्टी खाते हैं, और जो कुछ भी वो निकालते हैं मल के रूप में, वो दुनिया की सबसे अच्छी खाद है। तो आपके खेत की मिट्टी में केंचुओं की संख्या बढ़ाओ और वो गोबर की खाथ से बढ़ती है क्योंकि केंचुओं को गोबर पसंद है अगर आप एक बार गोबर की खाथ डाल दोगे कहीं से भी केंचुओं घूमता हुआ खेत में आ जाएगा और केंचुओं न छुट्टी लेता है न तन्खा लेता है और ऐसा विचित्र जीव है ये केचुआ कि साल भर ये जिन्दा रहता है और साल भर में एक लाख बच्चे पैदा करके ही मरता है वो ये नहीं मानता हम दो हमारे दो वो एक केचुआ एक लाख पैदा करता ये सारे दुनिया के वैग्यानिक मानते केचुओं की संख्या बढ़ाओ मिट्टी में सोना उपजेगा खूब पैदाबार होगी खूब फसल मिलेगी और उसका तरीका मैंने आपको बता दिया अब दो-तीन मिनट में एक और बात कहके मैं व्याक्यान खतम करूँगा समय हो रहा है अब आपको मैंने खाद बनाने का एक तरीका बता दिया अब दवा बनाने का भी एक तरीका बताता हूँ ये खाद तो आप खेत में डालोगे बहुत उत्पादन मिलेगा लेकिन अगर आपका पडोसी किसान ये खाद नहीं डाल रहा है तो एक गड़बडी होगी उसके खेत में कीड़े लगेंगे जिस खेत में यूरिया पड़ता है कीड़े उसी खेत में लगते जहां डिये पी लगता है सबसे ज़्यादा फसल को बरबादी उसी खेत में आती है तो पड़ोस का किसान नहीं माना वो यूरिया डालेगा कीड़ा उसके खेत में आएगा फिर वो आपके खेत में भी गुस सकता है क्योंकि कोई बाउंडरी तो बनाई नहीं है आपने तो कीड़े मारने के लिए क्या करेंगे फिर उसके लिए एक दूसरा सूत्र बताता हूँ कीड़े मारने की दवा भी आप खुद बना लो बाजार से खरीद के लाने की जरूरत नहीं है बीस लीटर मूत्र ले लो किसी भी जानवर का गाय का हो, बैल का हो, भैस का हो, किसी का भी हो अब इस बीस लीटर मूत्र में दो से ढ़ाई किलो नीम के पत्ते पीस के डाल दो नीम तो है, सब गाउं में है नीम की निमबॉली भी आती है तो निमबॉली पीस के डाल दो नहीं तो नीम के ढ़ाई तीन किलो पत्ते पीस के डाल दो फिर एक सीता फल का पेड़ होता है देखा है उसके पत्ते पीसके डाल दो दो धाई किलो फिर एक पेड़ होता है उसको आकड़ा कहते हैं कहीं कहीं आक कहते हैं कहीं आकड़ा कहते हैं उसको अकवा भी कहते हैं तो उसका धाई तीन किलो पत्ता पीसके डाल दो फिर और एक प पान के जैसा पत्ता होता है बिना बीच के होता है बिना पानी के इसलिए बेशरम कहते हैं उसको हर गाओं में होता है तो धाई तीन किलो बेशरम के पत्ते ले लो दो धाई किलो नीम के पत्ते ले लो धाई तीन किलो इसके पत्ते ले लो सीता फल के और धाई तीन किलो आकड पीस के डाल दो, आदा किलो खूब तीखी मिर्च पीस के डाल दो और उबाल के इसको ठंडा कर लो, ठंडा करके इसको चान लो, अब जो घोल बन गया है, इसमें 200 लीटर पानी मिला दो और ये एक एकड फसल को किसी भी तरीके से सुरक्षित रख सकता है, और इसको इसको इस्प्रे कर दो खेत में, अब इस दवा को जब छिड़कना है तब छिड़क लो, बना के रखना है तो बना के रख लो, एक एक साल, दो दो साल ये दवा खराब नहीं होती, क्योंकि इसमें कोई भी ऐसी चीज नहीं है, जिसकी एकस्पाइरी डेट हो, तो कीटना शक दवा बना लिया, और खाद बना लिया, और अब तीसरा एक काम और कर लेना, कि बीज जब खेत में डालते हैं, तो बीज को खेत में डालने से पहले संसकारित कर लेना, और सौ ग्राम चूना, चूना आप समझते हो, कलई चूना, सौ ग्राम कलई चूना, एक किलो गोबर, एक लीटर मूत्र, ये तीनों को मिला लो, कलई चूना को मिलाने का तरीका है, कि पहले उसको पानी में डालो, खूब पानी को वो सुखा दो, और च्छाओं में जब बीच सूख जाए, फिर उसको खेत में लगाओ, तो इस बीच पर कभी भी कीड़ा नहीं आता, कोई कीट नहीं लगता, इतना बड़ा इंतिजाम पहले ही हो जाता है, तो खर्चा बच गया, और उत्पादन जादा आता है, तो बीच संसकार करके लगाना, खाद बनाने का तरीका बता दिया, कीट नाशक का तरीका बता दिया, और ये तीनों तरीके अगर किसान भाई इस्तेमाल करते हैं, तो यूरिया, डियेपी, सुपरफॉसवेट, एंडोसलफान का साथ लाख करोड रुपया साल का हम बचा सकते, और ये रुपया बचा के गोबर गोमूतर से खेती करते हैं, तो जानवरों की संख्या बढ़ा सकते हैं, और जानवरों की संख्या अगर बढ़ती है, तो दूद भी जादा मिलेगा, गोबर गोमूत्र भी जादा मिले और मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि आप सब किसान इसी तरीके से गेहूं पैदा करो, चावल पैदा करो, चना करो, दाल करो हम भारत स्वाविमान की तरफ से आपका सब खरीदने को तैयार है क्योंकि भारत स्वाविमान अगले साल से एक हजार दुकाने खोलने जा रहा है पूरे देश में जहां गोबर गोमूत्र का गेहूं मिलेगा, गोबर गोमूत्र का चावल मिलेगा, गोबर गोमूत्र का चना मिलेगा जिसको अंग्रेजी में कहते है न और्गेनिक एकदम शुद देशी खाद का बनाया हुआ गोबर का बनाया हुआ गेहू चावल चना दाल मिले ऐसी हजार दुकाने हम खोल रहे हैं उन दुकानों पर आप जो पैदा करेंगे वो बेचने के लिए हम सुविधा देंगे और आप बेचकर अपना मुनाफ़ा रखो दुकान चलाने के लिए 5-7% जो खर्चा आता है वो उसी में से निकल जाएगा वो नो प्रॉफिट नो लॉस बेसिस पे सारे देश में हम चलान चाहते हैं तो हम बेचने में मदद करेंगे आप उत्पादन करो और जब ये उत्पादन जरूरत से जादा हो जाएगा तो हम इसको दुनिया भर के देशों में बेचना चाहते हैं और दुनिया भर के देशों में ये बेचेंगे चार गुना मुनाफ़ा आएगा मैंने लंदन में देखा एक डिपार्टमेंटल स्टोर में यूरिया डिएपी का आलू है एक स्टर्लिंग पाउंड का एक किलो और गोबर गोमुत्र का आलू है चार स्टर्लिंग पाउंड का एक किलो चार गुना महंगा बिकता है यूरिया डिएपी का आलू है एक स्टर्लि पंदरे रुपए किलो में सब चला जाता है कहां 65 रुपए का एक आम कहां 15 रुपए का एक किलो तो मैं चाहता हूं कि सारे किसान जिनके पास सर्पलस प्रडक्शन हो उनको एक्सपोर्ट लाइसेंस उपलब्द हो तो सारी दुनिया में हम ये माल बेच सकते हैं और पूरी दुनिया में भारत अकेला देश है जो ये सामान बेच सकता है क्योंकि जो गाय और बैल हमारे पास है वो दुनिया में किसी के पास नहीं दूसरे देशों के पास जो गाय है वो जर्सी गाय है होलिस्रियन और फ्रीजियन है देशी गाय का और मूत्र लेना तो देशी गाय का और एक छोटी सी आखरी बात कहता हूँ किसानों के लिए कि जिस गाय का गोवर गोव मूत्र खेत में डालो साथ लाग करोड बचे इसी गाय का देशी गाय का मूत्र अगर आप पीना शुरू करो तो छेला करोड और बचेगा, बीमारी ही नहीं आएगी और गाय का मूत्र पीओ तो सब बीमारी मिट जाएगी मैं पिछले बारे साल से परिक्षन करता हूँ 48 बीमारियां हमारे शरीर की ऐसी हैं जो गाय के मूत्र से जड़ से ठीक हो जाती है ट्यूबर कोलोसिस, डाइबिटीज, अर्थराइटिस, औस्टियो अर्थराइटिस, रुमेटिड अर्थराइटिस, ब्रॉंकाइटिस, ब्रॉंकियल निमोनियां ऐसी खतरना कड़तालीस बीमारियां गाय मूत्र पीने से जड़ से ठीक हो जाती है आप बोलेंगे कैसे पीना है, आधा कप गाय का मूत्र सबेरे सबेरे खाली पेट पीना है सबेरे सबेरे, रोज, बस, और देशी गाय का पीना है तीन-चार महिने लगातार पीलो, सब बीमारी मिट जाएगी आँखों में बीमारी है तो एक एक बून गाय का मूत्र आँखों में डाल लो आँखों की बीमारी मिट जाएगी कान में बीमारी है कान में डाल लो कान की बीमारी मिट जाएगी सिर के बाल अगर जड़ते हो और बहुत जादा रूसी आती हो डेंडरफ गोमूत्र को पानी में मिलाके बाल की मालिश कर लो वो भी बीमारी मिट जाएगी पाउं में ठेक पड़ जाती हैं कई बार और पाउं कट जाते हैं फट जाते हैं क्रेक्स गाए मूत्र की मालिश करके रात को सो जाओ ये बीमारी भी मिट जाएगी खाज हो जाए, खुझली हो जाए, गोमूतर की मालिश करो खाज-khुझली मिट जाएगी दाद हो गया, एकजीमा, सोराइसिस, उस पर मालिश करो वो भी मिट जाएगी ऐसी बीमारी नहीं जो गोमूतर से ना मिटे बस इसको पीना है और लगाना है अब बहुत लोग कहते हैं गोमूत्र पीएंगे कैसे उसमें बास आती है तो मुझे यह बताओ दारू कैसे पी लेते हो उसमें तो और भी बास आती है दारू की बोतल पर बोतल गटक सकते हैं तो गोमूत्र क्यों नहीं पी सकते हैं बस आधा कप पीना है और आपको एक बहुत अच्छी बात बताता हूँ कि जो लोग आधा कब गोमुत रोज पी सकते हैं उनकी दारू छूट जाती है क्योंकि गाए के मूत्र में भी सलफर है और बहुत अधिक मात्रम दारू छूटती है, बीडी छूटती है शराव, गुठका, मावा, पानपराग, सब छूट जाता है और कभी-कभी मूँ खराब हो जाता है गुठका खाखा के खाखा के और इतना खराब हो जाता है कि मूँ में फोड़ा हो जाता है जिसको हम कैंसर की पहली स्टेज कहते हैं उसमें गोमूत्र मूँ में भरो, ऐसे ऐसे मूँ में भरके उसको गुमाओ और कुला करना शुरू कर दो, वो फोड़ा भी मिट जाता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि गोमूत्र से मूँ का फोड़ा मिठा के फिर गुटका खाएं, छोड़ देना ही अच्छा है, तो आप इस गोमूत्र का दवा के रूप में इस्तेमाल करो, व्यसन को छोड़ने में इस्तेमाल करो, शरीर की बीमारियों को दूर करने में इस्तेमाल करो, माताएं बहने यहां बैठी हैं, उनको एक बात बताने का दिल कर रहा है, कि बहुत सारी माताओं बहनों को जब गर्भ हवस्था होती है ना तो डॉक्टर कई बार कहता है कि सीजेरियन आपरेशन कराओ नहीं तो बच्चा नहीं आएगा और उसके 20 बहाने वो बताते कभी कहेंगे जगे छोटी है कभी कहेंगे ये बिमारी कभी वो ये आप कुछ मत करो बस एक काम किसी गाई की बच्चडी का मूतर लेना आधा कप और उसमें 100 ग्राम गोवर उसका घोल लेना गोवर मूतर घोल के उसको कपड़े से च्छान लेना और जिस मा को गर्भा वस्था है और डॉक्टर नहीं करना पड़े मैंने हजारों माताओं बहनों की डिलिवरी इस गोबर गोमूतर से फोकट में कराई और यह गोबर गोमूतर में इतनी ताकत है मैं आपको एक medical terminology को सरल भाशा में समझाता हूँ बच्चा कई बार उल्टा हो जाता है गर भाशे में तो डॉक्टर कहते हैं आप तो कोई इलाज नहीं काटना ही पड़ेगा पे गोबर गोमूतर की तीन डोस दे दो वो उल्टा बच्चा सीधा हो जाता है गाई के मूतर में इतनी ताकत है इसलिए आप इसको पीना शुरू करो पिलाना शुरू करो इसका इलाज सबसे अच्छा है खर्चा कुछ नहीं है पैसे कोई जाने वाले नहीं गाई अपने पास है अब मैं क्यों कह रहा हूँ ये बात बार बार आप गाई का मूतर पी होगे अपनी बीमारी ठीक करोगे तो आपके मन में गाई के प्रती श्रद्धा बढ़ेगी अभी तक तो आप दूद पीते थे लेकिन दूद तो गाई हमेशा देती नहीं है तो उस गाई को कसाई को बेच देते हैं अब मूतर तो जिंदगी भर देगी तो मैं किसानों से कहता हूँ गाई को दूद के लिए मत पालो मूतर के लिए पालो दूद मिले तो बोनस है मूतर असली है और जो गो मूतर पीना शुरू किया आँख में डालना शुरू किया बीमारी मिठती है आँखों की एक बीमारी है जो दुनिया में कभी ठीक नहीं होती उसको रेटिनल डिटेच्मेंट कहते अमेरिका में भी इलाज नहीं है उसका और एक ग्लूकोमा बिना ओपरेशन ठीकी नहीं होता ये दोनों बीमारी एक एक बूंद गो मूतर से तीन महीने में जड़ से मिठ जाती है जिनको चश्मे चड़ गए है ना चश्मा उतारना है तो गो मूतर डाल लो तो चश्मा उतर जाता है सब तरह की बीमारी आपकी खतम करता है गाय का मूतर क्योंकि गो मूतर में अठारे तरह के रसाइनिक तत्व हैं सल्फर उसमें है केल्शम उसमें है iron उसमे है, magnesium उसमे है, magneez उसमे है, भगवान के दिये हुए है, प्रचंड मात्रा में है, मुफत में है, और बिना किसी side effect के तो गोबर गोमुत्र को खेत में डालो, तो यूरिया का खर्च बचेगा, शरीर में पियो, तो 6 लाग करोड की बीमारी का खर्च बचेगा तो खाली गाए से ही एक साल में इस देश का 15 लाग करोड का फाइदा हम करा सकते हैं, और ये ताकत हम में से हर किसान में हैं, और ये ताकत का अंदाजा किसानों को लग जाए, तो भारत देश को सोने की चिडिया बनने से कोई नहीं रोक सकता, और हम को आगे आने से कोई नही कि गाए पालेंगे उसको कसाई को नहीं बेचेंगे मुझे दुख इस बात का है गाए पालता है हिंदू काटता है कसाई क्यों? हिंदू बेच देता है कसाई काट देता है और हिंदूओं को पूछो भाई गाए क्यों बेची? कहने लगई जी दूद नहीं देती दूद तो थोड़े दिन के बाद अपनी अम्मा भी नहीं देती उसको भी बेचोगे गाए अपनी मा के जैसी है उसको कभी बेचना नहीं किसी कसाई को देना नहीं बहुत पाप पड़ेगा अगर उसकी मृत्यू होती है तो ऐसे ही उसका अंतिम संसकार करो जैसे अपने घर के लोगों का किया जाता है अच्छा सा खड़ा खोद के उसको गाड़ दो और मैं तो एक तरीका बताता हूँ कि गाए मर गई तो उसका चमड़ा कभी मत उतारना बहुत पाप लगता है उसको ऐसे का ऐसा ही दफन करना खड़ा खोद के और जहां गाए को दफन किया वहाँ आम का एक पेड लगा देना तीन साल में वो पेड इतने फल देगा कि आप तोड़ते तोड़ते ठक जाएंगे मैंने ये किया है गाए का शरीर जिस मिट्टी में दफन हुआ वहां आम का पेड लगा दिया और दूर एक दूसरा आम का पेड लगा दिया उस आम के पेड पे सौ फल आते हैं तो गाए के शरीर वाले आम के पेड पे चार सो से पांक सो फल आते है चार-पांच गुना जादा उत्पादन है और आम बड़ा होता है और एकदम मीठा होता है माने गाए जिन्दा रहते इतनी हमारी मदद करती है मरने के बाद भी इतनी मदद करती है इसलिए इसको कसाई को तो देना नहीं और गाए को काटें उसका मास बिके दस हजार रुपए गाए को जिन्दा रखें और उसके मूत्र से दवा बना कर बेचें तो साल की आमंदनी दो लाक रुपए है एक गाए की इसलिए गाए फालतू नहीं है बहुत कीमती है बहुत मुलिवान तभी तो हमारे बुजर्गों ने पुर्खों ने कहा कि गाए में 33 करोड देवता है ये कोई सामन ने बात नहीं है और जो देवता है ना उनमें गोबर में तो लक्षमी है और गोमूत्र में धनवंतरी है ये अब समझ में आया मेरी अम्मा मुझे समझाती थी दादी कि गोमूत्रे बसति लक्षमी सॉरी गोमे बसति लक्षमी गोमूत्रे धनवंतरी ऐसा एक संस्कृत सूत्र हमने सीखा था अब गाए के मूत्र में धनवंतरी गोबर में लक्षमी तब समझ में नहीं आया अब आया कि गोबर डालते हैं खेत में खूब अन्न पैदा होता है और बहुत महंगे दाम पर विदेशों में बिखता है तो डॉलर के डॉलर आते हैं तो लक्षमी ऐसे है गोबर में और मूत्र को उपयोग करते हैं तो बीमारी मिटती है बीमारी मिटे तो धन्वंतरी ही है फिर तो गोबर गोब मूत्र में भगवान है ये ध्यान रखके आप अपने घर में गाए लेके आओ और मेरा तो आपको कहना है कि जर्सी गाए जो गलती से लाई हो तो तुरंद बेचो देशी लेके आओ जर्सी बेचोगे तो तीन देशी गाए आएगी जर्सी खाती भी जादा है हगती भी जादा है और बिलकुल बेकार है उसका गोबर ना उसका गोबर काम का ना मूत्र काम का आप कोगे जो दूद जादा देती है वो दूद बिलकुल बेकार है, कोई पीने लाइक नहीं है दुनिया के किसी देश के लोग जर्सी गाय का दूद नहीं पीते भारत को छोड़ कर डेनमार्क में सबसे आदा जर्सी गाय है फिर भी वो दूद नहीं पीते क्योंकि कहते हैं इससे कैंसर होता है अर्थराइटिस होता है तो इस जर्सी गाय को बेचके देशी गाय लाओ और उसको पालो तो आपका ये जीवन सुद्रेगा परलोग भी सुद्रेगा और मैं तो मानता हूँ गाय का सबसे बड़ा मुल है सबेरे ही सबेरे सो कर उठो और गाय के चहरे का दर्शन करो तो भगवान का दर्शन हो गया इतना आनंद और इतनी खुशी मिलती है गाय का दर्शन करने में आँखें देखो कितनी सुन्दर है चहरा कितना सुन्दर है तो ऐसी गाय पाल कर अपनी खेती सुदारो खुद को सुदारो ये वताओ करोगे कौन कौन करेगा जरा हाथ तो उठाओ बहुत बढ़िया और जब ये पैदा होने लगे गेहूं चावल चना दाल तो मुझे पतंजली समीती को बताना हम उसके बिकवाने के लिए आपकी पूरी मदद करेंगे अच्छे से अच्छा भाव आपको मिले अच्छी से अच्छी कीमत पर ये चीज़े बिकें उसके लिए हम आपकी मदद करेंगे दन्यवार मंच पर आसीन भारत स्वाविमान की प्रांतिय संयों जी का डॉक्टर पुषपांजली शर्मा भाई खीची जी जो मंदल प्रभारी है मेरे साथ मंच पर बैठे आपके नगर छेत्र के सम्माननी ये विधायक महुद है मैं आप सबसे इस बात के लिए सब छमा चाहता हूँ कि एक घंटा देरी से आया और उसका कारण ये है कि मैं रात को तीन बजे यहां पहुँचा तो देरी से सो कर उठा उसकारण से आपके भी चाहने में देरी हुई माफी चाहता हूँ भारत स्वाविमान का जो काम शुरू हुआ है पूरे देश में इसके बारे में कुछ बातें आपसे मुझे कहनी है पांच जन्वरी 2009 को परंपुजनी स्वामी राम देव जी ने भारत स्वाविमान ट्रस्ट का गठन किया उस दिन इस ट्रस्ट का पंजी करण हुआ रिजिस्ट्रेशन हुआ दिल्ली में ये ट्रस्ट का जो विस्तार है वो भारत देश और भारत के बाहर भारत के बाहर दूसरे देशों में भी भारत में भी काम करना है क्या अपने देश की पूरी की पूरी जो व्यवस्थाएं है उनको ठीक करना है दुरुस्त करना है एक अभ्यान तो परंपुजनी स्वामी जी कई वर्षों से चला रहे हैं लोगों को स्वास्थ देने का चिकित्सा मुक्त जीवन देने का निरोगी जीवन देने का योग और प्राणायाम की मदद से और आप सब उसमें लगे हुए हैं सारे देश के करोडों लोगों को उससे लाव हो रहा है अब स्वामी जी ने एक दूसरा विहान शुरू किया है कि देश के लोगों का स्वास्त अच्छा हो जाए लोग निरोगी हो जाए चिकित्सा मुक्त हो जाए रोग मुक्त हो जाए और हर साल जो छे साड़े छे लाख करोल रुपए बरबाद होता है इस देश में चिकित्सा व्यवस्ता पर वो पैसा खर्चोना बंद हो जाए परमपुजनी स्वामी जी की ऐसी मंचा है ऐसा उनका आग्रह है कि इस देश में कोई भी व्यक्ती रोग से ना मरे मरना तो सभी को है जीवन तो सबका निश्यत है लेकिन कोई रोगी ना मरे हस्ता खेलता स्वस्ता आदमी इस दुनिया को छोड़ कर जाए ऐसी उनकी मन में कल पना है उसके लिए राद दिन वो महनत कर रहे हैं आप सब देख रहे हैं करोड़ों लोगों को उनोंने शिविरों के माध्यम से प्राणायम सिखाया है योग सिखाया है और भारत में ही नहीं भारत के बाहर भी और उससे भी बड़ी बात है कि जिनोंने सीखा है और किया है वो सब बोलते हैं कि हमें बहुत फाइदा हुआ है लाखों करूलों लोगों के बलड प्रेशर ठीक हो गए हैं लाखों करूलों लोगों को हिरदय की तकलिफ हैं ठीक हो गई है लाखों करूलों लोगों को गुटने का दर्द, कमर का दर्द ठीक हो गया है हजारों हजार लोगों का कैंसर मिट गया है जो दुनिया में ठीक नहीं होता गंबीर बीमारियां जो मानी जाती हैं जेनेटिक बीमारियां जो मानी जाती हैं वो भी ठीक हो रही है तो ये बहुत अच्छे से काम चल पड़ा है और आप यूग सिक्षक इसमें तनमंधं से लगे हैं आप इसके लिए बधाई के पात रहें अब स्वामी जी को ऐसा लगता है कि लोगों का स्वास्त अच्छा हो जाए उसके साथ साथ देश का स्वास्त भी अच्छा हो लोगों की बीमारी की जो समस्या है वो ठीक हो जाए तो देश की दूसरी समस्याएं भी ठीक हो हमारे देश में गरीबी है हमारे देश में भुकमरी है बेरोजगारी है हमारे देश में आजादी के बाद भी अत्याचार है जो हमारे उपर होता है शोशन है ये देश की समस्याएं भी ठीक हो ये अब उनके मन में आया है तो लोगों की बीमारियों की जो समस्याएं हैं उनको ठीक करने के लिए पतंजली योग पीठ ट्रस्ट बना है जो लगबग पंद्रे साल से काम करता है और उसके नीचे पतंजली योग समीतियां बनी हुई है जो देश बर में काम करती है आपकी रतलाम समीति एक है इसी तरह से स्वामी जी ने देश की समस्याएं को ठीक करने के लिए सोधारने के लिए एक दूसरा ट्रस्ट बना दिया भारत स्वाभिमार और इसका मुख्योद देश है कि देश की व्यवस्थाओं को ठीक करना गरीबी, बेकारी, भुकमरी अत्याचार, मारामारी सिक्षा का प्रश्ण ये सारे प्रश्णों को इसमें हल करना इस ट्रस्ट में परंपुजी निये स्वामी जी अध्यक्ष है आचारे बालकरश्व जी इसके महामंतरी है, मुझे स्वामी जी ने राश्व्री ये सचिव का दाई तो दे रखा है सारे देश में दो लाख चालीस हजार अपने योग सिक्षक है जो इस काम से जुड़े है अगले साल जन्वरी तक ग्यारे लाख योग सिक्षक इस काम से जुड़ जाएंगे इसके लिए काम तयारी चल रही है आप अगर आस्था चैनल में देखते होंगे तो हर हफ़ते एक शिविर होता है हर इद्वार में अलग अलग राज्यों का अभी थोड़े दिन पहले शिविर खतम हुआ आंद्र प्रदेश का उसके पहले उड़ी सा का उसके पहले हुआ दिल्ली, हर्याना, पंजाब, राजिस्थान च्छतिस गड़, जारकंड ऐसे कई राज्यों के शिविर हुए है आने वाले समय में मद्र प्रदेश का शिविर होने वाला है सितंबर में बंगाल का शिविर होने वाला है अन्य राजियों के शिविर होने वाले है तो हर सब्ताह में पांच-छे दिन के शिविर होते हैं हरिद्वार में और परमपुजनी स्वामी जी खुद उस शिविर में सब को सिखाते हैं, बताते हैं एक शिविर में छे से साथ हजार लोग आते हैं ऐसे जनवरी तक शिविर चलने वाले हैं तो इन शिविरों के माद्यम से लगवग 11 लाख लोग इस अभिहान से जुड़ेंगे ऐसी कोशिश हो रही है फिर क्या हो रहा है जनवरी के बाद स्वामी जी पूरे भारत के दोरे पे निकलने की तयारी कर रहा है एक एक जिले में एक एक दिन के लिए वो जाने वाले हैं 680 जिले हैं इस देश में तो लगबग 680 दिन का प्रवास स्वामी जी का होने वाला है और उस समय जो सभाई होंगी जो कारिक्रम होंगे उनके माद्यम से 5 करोड़ लोगों को जोड़ने की योजना है आप जानते हैं कि ये संगठन हमने बनाया है और इसको बड़ा कर रहे हैं तो इसके पीछे कोई बड़ा उद्देश है बड़े संगठन बड़े काम के लिए होते हैं तो ये संगठन इतना बड़ा 5 करोड़ लोगों का होने जा रहा है अगले 2 साल में तो इसके पीछे कोई बड़ा उद्देश है वो उद्देश यही है कि अपने देश की व्यवस्थाओं को ठीक करना है किन व्यवस्थाओं को ठीक करना है हमारे रोज के जीवन में जो तकलीफ पैदा करने वाली सबसे बड़ी व्यवस्था है जिसको हम अर्थ व्यवस्था कहते हैं उसको पहले ठीक करना है फिर हमारे देश में जो भ्रष्टाचार फैलाने वाली राजनेतिक व्यवस्था है उसको ठीक करना है फिर हमारे देश में कानून और नियाय को देने वाली जो नियायक व्यवस्था है उसको ठीक करना है हमारी प्रसाशन व्यवस्था को ठीक करना है हमारे देश की जो सिक्षा व्यवस्था है उसको ठीक करना है ऐसे करके सबी व्यवस्थाओं को ठीक करने के नौ उद्देशे हैं उनके लिए ये बारत स्वागमान अभियान है आपके मन में सवाल आएगा क्या अपनी व्यवस्थाओं ठीक नहीं है हाँ ऐसा ही है अर्थ व्यवस्था से मैं बात शुरू करता हूँ अपने देश को आज़ाद हुए लगबग 62 साल हो गए 63 साल शुरू हो गया अब आज़ादी के 62-63 साल के बाद भी इस देश की अर्थ व्यवस्था में सबसे गंभीर समस्या है गरीबी, बेरोजगारी आप अगर मुझसे पूछेंगे के ये समस्या कितनी बड़ी है एक उधारन से बताता हूँ हमारे देश की जो सरकार चलती है दिल्ली में जिसको हम केंदर सरकार कहते हैं इस केंदर सरकार ने अभी थोड़े दिन पहले एक कमीशन बनाया था एक आयोग बिठाया था और उस आयोग का अध्यक्ष मनाया प्रोफिसर अरजुन सेन गुपता नाम की बहुत विद्वान व्यक्ति हो प्रोफिसर अरजुन सेन गुपता कलकता में रहते हैं बहुत बड़े विद्वान व्यक्ति हैं इस देश में अर्थ शास्त्र के विशेशग्य माने जाते हैं जब श्रीमती इंद्रा गांदी इस देश में प्रधान मंतरी हुआ करती थी तो प्रोफिसर अर्जुन सेन गुपता उनके योजना आयोक के उपाध्यक्ष हुआ करते थे श्रीमती गांदी के बहुत साल तक प्रोफिसर अर्जुन सेन गुपता बंगाल सरकार में वित्यमंतुरी रहे है दुनिया बरके 40 से ज़्यादा विश्व विद्यालियों में लेक्चर्स देने जाते हैं बहुत विद्वान आदमे हैं, दुनिया उनका सम्मान करती है तो भारत सरकार ने उनसे कहा कि आप पांच साल एक अध्यन करो, अभ्यास करो और ये बताओ कि गरीवी कितनी है, बेकारी कितनी है, भुकमरी कितनी है आर्थिक समस्याएं हमारी बताओ तो उन्होंने बड़ी महनत करके एक रिपोर्ट बनाई है, बड़ी मोटी है वो रिपोर्ट पिछले साल संसद में पेश होई फिर मुझे भी मिल गई पढ़ने को तो इस रिपोर्ट में उन्होंने लिखा है कि भारत में 84 करोड़ लोग भयंकर गरीबी में रहते हैं अब तक हमारी सरकार ये कहती थी कि 32 करोड़ लोग गरीब हैं इस देश में जिनको इस देश में कहा जाता है गरीबी रेखा के नीचे लेकिन प्रोफिसर अरजुन सेन गुपता ने कहा कि ये 32 करोड़ नहीं है ये 84 करोड़ और ये आकड़ा उनको भारत के 31 राज्यों के ब्रह्मन के बाद पता चला 31 राज्यों में वो घुमे साथ केंदर शासित प्रदेशों में घुमे तब जाकर उन्होंने ये बताया कि 84 करोड़ लोग बहुत गरीब है कितने गरीब है एक दिन में वो 20 रुपए भी खर्च नहीं कर सकते इतने गरीब है 20 रुपए उनके पास नहीं है खर्च करने के उन्होंने उस रिपोर्ट में बताया कि 84 करोड़ लोगों में 50 करोड़ तो इतने गरीब है कि एक दिन में पंदर रुपए भी खर्च नहीं कर सकते उन्होंने का 84 करोड़ में से 25 करोड़ तो इतने गरीब है जो एक दिन में 10 रुपया भी खर्च नहीं कर सकते और गरीब 15 करोड लोग तो इतने गरीब हैं जो एक दिन में 5 रुपय भी खर्च नहीं कर सकते और 7 करोड लोग इतने गरीब हैं जो एक दिन में 1 रुपया खर्च नहीं कर सकते साथ करो इतनी गरीबी इस देश में है प्रफसर अर्जुन सेन गुपता बताते हैं अपनी रिपोर्ट में कि भारत के दिल्ली, बंबई, हैदराबाद, सिकंदराबाद, बैंगलोर, मदरास कुछ बड़े शहरों को छोड़ दिया जाए और गाओं के तरफ निकल जाएं हम देखने के लिए तो गरीबी का महासागर है इस देश में ये कुछ बड़े-बड़े शहर हैं जिनकी संख्या 20-50 से जादा नहीं है जहां कुछ अमीरी दिखाई देती है बाकी देश तो गरीबी में डूबा हुआ है ये पहली बार देश को पता चला कि 84 करोड लोग गरीब है मेरे को भी पता चला उसके बाद मैं तो ये सोचता था 32 करोड और उससे भी जादा गंभीर बात मुझे जो दूसरी पता चली जिसने भारत स्वागिमान अभ्यान को बनाने में भूमी का निभाई कि ये गरीबी आज़ादी के बाद लगातार बढ़ रही है कम नहीं हो रही है जब हम आज़ाद हुए 15 अगस 1947 को उस समय के आंकड़े हैं कि साड़े चार करोड लोग गरीब थे इस देश में अब आज़ादी के 62 साल के बाद 84 करोड लोग गरीब है क्या भयावे परिस से थे आज़ादी के 62 साल में 11 पंचवार्शिक योजनाएं बनी हैं गरीबी दूर करने के लिए 11 योजनाएं बनी हैं और हर योजना में गरीबी दूर करने के लिए 10 लाख करोड रुपे खर्च होता है एक योजना बनती है ना पंचवार्शिक जिसको आफ 5 येर प्लैन कहते हैं उसका सबसे प्रमुक मुद्दा होता है गरीबी हटाना गरीबी मिटाना उसके लिए 10 लाख करोड का बजट होता है एक योजना का ऐसी 11 योजनाएं बन चुकी है माने 110 लाख करोड रुपए खर्च हो चुका है लेकिन गरीबी बढ़ती ही जा रही है लगातार साड़े चार करोड से अब 84 करोड हो गए मेरे जैसे लोग ऐसा सोचते थे कि जब हम आजाद हुए तो हम गरीब इसलिए थे कि अंग्रेजों ने हमको लूटा 200 साल इस देश पर उन्होंने साशन किया लूट लूट के सारा धन उन्होंने लंदन में जमा कर लिया तो हम गरीब हो गए साड़े चार करोड लेकिन आजा दी कि 62 साल के बाद तो 84 करोड लोगों की गरीबी ये बात हमको पच नहीं पाई हजम नहीं हो पाई तो हमने इस दिशा में शोद करना शुरू किया कि आखिर इसका कारण क्या है तो हमारे देश के लोगों के दिमाग में कुछ कारण है उन में से एक है वो आपके मन में भी आता है मुझे बहुत लोग सवाल करते हैं वो यह कहते हैं कि राजी भाई गरीबी इसलिए है कि जनसंख्या बढ़ रही है हमारी बहुत तेजी से बढ़ रही है हमारी सरकार बताती है कि आस्ट्रेलिया नाम का एक देश जिसकी जनसंख्या एक करोड़ असी लाख है इतनी संख्या हर साल हमारे देश में बढ़ जाती है माने एक आस्ट्रेलिया देश इस देश में शामिल हो जाता है हर साल तो इसका मैंने जानने का कोशिश की अभ्यास किया तो पताज़ला जनसंख्या कोई बहुत जादा नहीं बढ़ रही है 1947 में हम 32 करोड थे 33 करोड के आसपास थे 32 करोड 80 लाख 33 करोड थे अब 2009 में हम 115 करोड है इसका माने जनसंख्या साड़े तीन गुनी बढ़ी है तो गरीबी भी साड़े तीन गुनी बढ़नी चाहिए तो गरीबी इस समय 15 करोड के आसपास होनी चाहिए अब ये समझ में नहीं आता कि जनसंख्या तो साड़े तीन गुनी बढ़ी गरीबी 21 गुनी कैसे बढ़ गई ये समझ में नहीं आता गनित का साधारन सा विद्यार्थी इस बात को समझ सकता है कि अगर जनसंख्या साड़े तीन गुनी बढ़ रही है तो गरीबी भी उसी अनुपात में बढ़नी चाहिए तो बारे करोड पंद्रे करोड गरीब हो जाते हम साड़े चार करोड थे पंद्रे करोड हो जाते लेकिन हम तो 84 करोड कहां से हो गए ये कोई गंबीर बात है और इस गंबीर बात को जानने की जब हमने कोशिश की तो पता चला कि ये गंबीर बात पैदा हुई है पिछले 62 साल में भारत की राजनेतिक ब्रश्टाचार से हमारे देश में 62 साल में ब्रश्टाचार 21 गुना बढ़ा है 1947 में भारत के आखड़े बताते हैं कि ब्रश्टाचार में जितना धन व्यर्थ होता था बरबाद होता था उससे 21 गुना जादा अब होता है तब सीदी सीदी सी बात समझ में आती है ब्रश्टाचार माने लूट आपके धन और समपत्ते की तो अगर आपकी लूट 21 गुनी बढ़ गई है तो गरीबी 21 गुनी बढ़ने ही वाली है तो इस देश की ब्रश्टाचार जो है वो गरीबी की समस्या का बढ़ा कारा हमारे देश में एक प्रधान मंत्री थे उनका नाम था राजीव गांदी आपने उनकी वो बात याद रखी होगी वो कहा करते थे कि जब मैं किसी गरीब आदमी को विकास के लिए एक रुपया भेजता हूँ दिल्ली से तो उस आदमी के पास सिर्फ पंद्र पैसे पहुँचते और उन्होंने खुद कहा था संसद में कि बीच के जो 85 पैसे हैं वो हमारे नेता और अधिकारी मिल के खा जाते माने विकास के लिए जो धन आवंटित होता है उसका 85 प्रतिशत लूट हो जाती और ये राजीव गांदी ने कहा था 1984 में उस समय ब्रष्टाचार कुछ कम था अब 2009 आ गया अब तो हमारे देश में भारत सरकार का एक बहुत बड़ा विभाग है जिसको कहते हैं CAG Comptroller and Auditor General of India उनकी रिपोर्ट कहती है कि अब तो एक रुपया जब विकास के लिए नीचे भेजा जाता है तो गरीब आदमी तक साथ से आठ पैसा ही पहुँचता है अब तो हालत और खराब होगे आखिरकार ये सारा पैसा जाता कहा है ये लूट जाता है अधिकारी और नेताओं के तोरा फिर लूटने के बाद ये पैसा कहां जाता है ये विदेशी बैंकों में जमा हो जाता है आप पूछेंगे जी कितना लूट जाता है हमने एक दिन आकड़े बनाए सरकार के अलग-अलग विभागों से एकठे किये केंद्र सरकार हम से टैक्स लेती है कुछ नाम है उस टैक्स के जैसे इंकम टैक्स सेंट्रल एकसाइज ड्यूटी सेंट्रल सेल्स टैक्स ऐसे केंद्र सरकार हम से कुछ टैक्स लेती है उसमें पूरे देश के लोगों से सवाच्छे लाग करोड रुपए एकठा करते हैं फिर राज्य सरकार टैक्स लेती है मध्य प्रदेश की सरकार अलग लेती है पंजाब, रियाना, उत्तर प्रदेश की अलग लेती है 31 राज्यों की राज्य सरकार हर साल हम से 12 लाख करोड का टैक्स इकठा करते हैं कुल मिला कर फिर municipal corporation टेक्स लेता है नगरपाली का टेक्स लेती है तो भारत देश में जितने municipal corporation है करीब 14 से जादा है 1400 से जादा है 1400 से जादा वो टेक्स इकठा करते हैं और वो करीब सवा 2,00,00 करोड रुपए ले लेते हैं हमसे तो municipal corporation, राज्य सरकार और केंद्र सरकार तीनों मिलाकर 20,00,00 करोड रुपए ले लेते हैं हमसे हर साथ मेरे जैसे लोग सरकार के अधिकारियों को पूछते हैं कि ये 20,00,00 करोड का तुम करते क्या हो कहते हैं जी विकास करते हैं इसका तो 20,00,00 करोड तो इतनी बड़ी रकम है एक दिन मैंने इसका हिसाब निकाला था कि इस रकम का अगर हम सरकार को देना बंद कर दें टैक्स भरना बंद कर दें और ये रकम हम गरीबों में बांट दें तो हर गरीब इस देश में लखपती हो जाता है एक ही साल मैं दो तीन साल की बात नहीं कर रहा है एक ही साल 20,00,00 करोड रुपए अगर हम एकठे कर लें आपस में मिलके और सरकार को बीच में से निकाल दें कि भई तुम जाओ तुमारा काम नहीं हम कर लेंगे इस काम को क्योंकि इतनी अकल तो हमको भी है जो उनको है हम भी वोई दाल रोटी खाते हैं जो ये सरकार की अधिकारी खाते है कोई बहुत होशयार तो हैं नहीं हमारे ये बीच में से गए है तो अगर हमको बाहर कर दें और 20,00,00 करोड से एक-एक सड़क सोने से बन सकती है माने 20,00,00 करोड की रकम में जो हम उद्योग लगाएंगे फैक्ट्री जिसको आप कहते हैं अंग्रेजी में कार खाना तो इतने कार खाने लगेंगे कि 60,00,00 करोड लोगों को रोजगार मिल जाएगा इस तेश में तो 20,00,00 करोड से एक साल में तो गरीबों को अमीर कर सकते हैं दूसरे साल में सोने की सड़कें बना सकते हैं और तीसरे साल में सारे लोगों को रोजगार दे सकते हैं फिर करेंगे क्या चौथे साल क्या करेंगे 20,00,00 करोड तो फिर आएगा चौथे साल प्राणायाम करें, योग करें, फिर भी ये बीस लाग करोड़ों तो सामने रखाए, करें क्या इसका? मतलब मैं आपको जो समझाना चाहता हूँ, वो ये कि ये जितनी रखम हम टैक्स में देते हैं, ये रखम अगर पांच साल की कुल इकठी हो जाए, तो सारे देश की हर समस्या का समाधान हो जाए, और ये नेता 62 साल से ये रखम इकठी करके विकास नहीं कर पा रहे हैं देश क चक्कर क्या है, तो चक्कर दूसरा है, चक्कर ये है कि ये नेता और अधिकारी इस रखम से अपना विकास कर रहे हैं, देश का नहीं कर रहे हैं, लूट लूट के घर भर रहे हैं मैंने आजकल भारत के नेताओं की जनम कुंडली बनाना शुरू किया है, जनम कुंडली मतलब ये नहीं वो जोतिश वाली नहीं, वो तो मैं नहीं जानता, दूसरी जनम कुंडली वो ये, कि जब वो राजनीत में आये, तो उनके पास कितना धन संपत्ती था, और राजनीत में आने के बाद मुख्य मंत्री वित्य मंत्री वाने जमंत्री वगरा वगरा होने के बाद कितना हो गया अब तक मेरी सूची में 420 नेता शामिल हुए हैं और ये सब उचे इस तर के हैं छोटे इस तर वाले बात नहीं कर रहा हूं ये तो जो केंद्र में रह चुके हैं कोई कोई मंत्री कोई कुछ कोई कुछ उनकी बात कर रहा हूं राज्य का तो अभी नंबर ही नहीं तो एक दो नेताओं का बिना नाम लिए बताता हूं आप वैसे बहुत होश्यार हैं समझ जाएंगे एक नेता हैं महराश्र के हैं 20 साल पहले उनके घर में टूटी साइकल नहीं थ बस में चढ़ने का किराया नहीं था जेव में दूसरे की जेव से पैसा निकालके अपनी बस का टिकेट खरीब देते हैं चाय पीने के लिए पैसा नहीं था और माबापने कोई संपत्ती छोड़ी नहीं थी क्योंकि बहुत गरीब थे आज उस नेता के पास 20 हजार करोड से जादा की प्रॉपरटी है और आप कभी आओ महराश्चों में तुम्हें दिखाऊंगा आपको गाओं गाओं ले जाके बंबई से पूना के बीच की दूरी 170 किलो मीटर है उस दूरी में जितने गाओं आते हैं उस गाओं की सारी जमीन उसने खरीद रखी है एक नेता में हजारों हेक्टेर जमीन एक नेता के नाम है जिसके पास 20 साल पहले टूटी साइकल नहीं थी और जमीन के कागजाद जब हमने इकटे किये तो उसके कुत्ते बिल्लियों के नाम से जमीन है ऐसी लूट मची हुई है इस देश एक और बताता हूँ एक नेता है हमारे महराष्ट में बंबई में 20 साल पहले दादर रेल्वे स्टेशन पे वो भाजी बेचता था भाजी मनें पालक मैं थी सबजी बेचता था माफ करियेगा सबजी भाजी मराथी शब्द है, सबजी बेचता था इस्टेशन पे बैठ कर आज उसके पास बंबई शहर में 25,000 करोड़ की संपत्ते 20 साल पहले एक नेता महराश्ट के नासिक में सिनेमा का टिकेट ब्लैक करता था सिनेमा का टिकेट ब्लैक करता था आज उसके पास पूरे महाराष्ट में 30,000 करोड की संपत्य और ये जो नेता है ना इनके कुछ एजेंट होते हैं तो ये जो तीनों नेता है ना इनका एक एजेंट है पूना में उसको एक बार हम मिले थे वो कहता है कि मेरे पास 72,000 करोड की संपत्य है तीनों का बाप है वो और थोड़े दिन पहले CBI ने बताया CBI आप जानते हैं इस देश की जाच करने वाली संस्था और एक दूसरी संस्था है Research and Analysis Wing RAW Raw और एक संस्था है Enforcement Directorate प्रवर्तन निदेशाल ये तीनों बोलते हैं कि उस agent का Switzerland की बैंक में खाता है उसमें 72,000 करोड जमाए जब हम उसको मिले थे तो पूछा भाई तुमारा 72,000 करोड कैसे हो गया तो उसने का कि बहुत सारे नेता अपना पैसा मेरे पास रखते हैं मैं उसको स्विस बैंक में रख देता हूँ ऐसे हो गया तो हमने का नाम बता दो उसने का ऐसे नहीं बताओंगा तो कैसे बताओगे तो वो कहता मेरा नार को टेस्ट करा दो फिर मैं सब बता दो ऐसे बताओंगा तो यह मार डालेंगे मुझको मेरी तो जिन्दकी चली जाएगी तो आप ऐसा करो मेरे उपर मुकद्मा करो वो खुद कहता है मेरे उपर केस करो मेरा नार को टेस्ट करवा दो उसमें सब बोल दूँगा मैं तो मेरी जान भी बचेगी और आपको पता भी चल जाएगा कौन-कौन बेईमान वो खुद कहता है ऐसी लूट खोरी हो अब एक सोचो एक आदमी ने 72,000 करोड जमा कर रखा है मजा के है मद्यप्रदेश की सरकार के बजट से जादा है एक आदमी के पास और ऐसे भारत में कितने आदमी हैं आप पूछोगे तो उनकी सूची बनते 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 असी हजार है असी हजार एक का नाम मैंने बताया पूना में है उसका नाम है हसन अली जिसके पास 72,000 करोड़ है वो नेता नहीं है नेताओं का एजेंट है तो नेताओं के एजेंट और नेता और अधिकारी सबका मिलाकर 80 हजार लोगों की लंबी सूची है इन्होंने लाखों करोडों रुपए लूट रखा है और क्या किया है जमा कर रखा है स्विट्जर लेंड की बैंकों में जैसे अपनी देश में बैंक होती है ना भारत, भारती स्टेट बैंक, स्टेट बैंक आफ इंडिया, पंजाब नेशनल बैंक, सेंट्रल बैंक, कनारा बैंक ऐसे स्विट्जर लेंड नाम के एक देश में भी कुछ बैंके है एक बैंक का नाम है, बैंक आफ जिनिवा, एक बैंक का नाम है, बैंक आफ जीरेक, एक बैंक का नाम है, बैंक आफ सुडजरलेंड, ऐसी 36 बैंक हैं उस देश में, उनमें नेताओं के खाते खुले हुए हैं, उनमें ये पैसे जमा हैं, अधिकारियों के खाते खुले हुए है उसमें पैसे जमाए और ये नेता और अधिकारियों के एजेंट जो बीच में लेंदेन करते हैं उनके खाते खुले हुए हैं उनका पैसा जमाएं अब ये कितना पैसा है तो सुड़जरलेंड की बैंकों का एक समूम है, एसोसिएशन, जैसे बारत में होता है, वैसे वहाँ भी होता है, उसका नाम है सुईस बैंक एसोसिएशन, उन्हों ने ये बताया पिछले साल, कि बारत के नेता और अधिकारियों का उनके बैंकों में जो खाता है उसमें एक हजार पांच सो अरब डॉलर जमाए इसको अगर गनित से हम मदद करके निकालें रुपए में एक डॉलर में पचास रुपए होते हैं और एक अरब में सौ करोड होते हैं तो एक हजार 500 में 100 करोड का गुणा करो फिर उसमें 50 का गुणा करो तो ये 75 लाख करोड रुपए इतना लूटा हुआ धन विदेशी बैंकों में है और फिर थोड़े दिन पहले एक और बात पता चली कि सुट्जर लेंड की बैंकों में ये जो धन जमा हैं 75 लाख करोड इसके अलावा कुछ और देशों में भी है हमारे जो रौ के अधिकारी है और एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरी करोड का और भी जगह है एक जगह है पनामा नाम का एक छोटा सा देश है वहाँ भी पैसा है भारत वासियों एक छोटा सा देश है उसका नामे गिनी विसाओ वहाँ पे भी है एक देश है उसका नामे लीचेस्टन वहाँ पे भी है तो दूसरे अन्य बैंकों में 35 लाख करोड और रखा हुआ है माने कुल मिलाकर 110 लाख करोड रुपए जमा है और पिछले 62 साल में इतना ही धन पंच वार्ष की योजनाओं के लिए आवंटित हुआ है इतना ही पूरा इन्होंने लूट के जमा कर रखा है फिर आप बोलेंगे कि अगर सारा का सारा धन लूट के इन्होंने जमा कर रखा है तो पिछले 62 साल में थोड़ा बहुत जो विकास का काम हुआ है कुछ सडकें बनी है कुछ पुल बने है कुछ फ्लाइ ओवर बने है कुछ तो हुआ है ना कुछ कॉलेज बने है कुछ कार खाने लगे है ये कहां से हुआ है फिर तो इस पर जब हमने अध्यन किया तो पता चला ये सब करजे से किया है हमारा आपका पैसा जो टैक्स का था वो तो सब लूट के जमा कर दिया स्विस बैंक में और 62 साल में जो थोड़ा बहुत विकास का काम हुआ है उसके लिए करज ले रखा है केंद्र सरकार ने करज लिया हुआ है अठारे लाख करोड का और जो राज्य सरकारे हैं जैसे मद्यप्रदेश जैसे राज्यस्थान जैसे सब इन्होंने 31 राज्य सरकारों ने ले रखा है और 16 लाख करोड का तो लगबग 32 लाख करोड इतना करज ले रखा है उस करजे से ये काम हुआ है जो दिखाई देता है आपको एक सड़क बनिया ने जिसको कहते हैं प्रधान मंत्री सड़क योजना गोल्डन क्वेडिलेटरल स्वार्णिम चतरगोजी ये पूरा करज से बनाए आप कभी-कभी अखवार में पढ़ते हैं दिल्ली में मेट्रो रेल चलती है वो पूरी करज से बनी जापान से करज लिया ये सड़के बनाने के लिए अमेरिका यूरोप के देशों से करज लिया फिर ये जो फ्लाई ओवर बने हुए हैं ये कुछ बड़े-बड़े होटल बन गए हैं, सरकार के कॉलेज बने हैं, इंजिनिरिंग कॉलेज, मेडिकल कॉलेज, डेंटल कॉलेज, ये सब करजे का है, करज ले रखा है, 32 लाग करोड का और अभी मुझे एक और बात पता चली, कि केंद्र सरकार और राजिस सरकार ने 32 लाग करोड का ले रखा है, मिनिसिपल कॉर्पुरेशन्स ने 2 लाग करोड का करज ले रखा है, पूरे देश में अभी तो मैं थोड़े दिन पहले करनाटक गया था, करनाटक में एक जिला है, उसका नाम है उडुपी, उडुपी जिले में एक गाउं है, उसका नाम है पुत्तूर, उस गाउं की ग्राम पंचायत ने विदेशी करज ले रखा है पुत्तूर ग्राम की ग्राम पंचाइद के सरपंच को मैंने पूछा भहिया तुमने ये विदेशी कर्ज क्यों ले लिया तो उसने का कि जब प्रधान मंत्री ले सकता मैं क्यों नहीं ले सकता वो देश का प्रधान मंत्री है मैं गाउं का प्रधान मंत्री मैं भी ले सकता हूँ मैंने का तुम्हारी जुगार कैसे लगी ये करज लेने की कैसे connection बना तुमारा तुम वर्ड बेंक कैसे पहुँच गए Asian Development Bank कैसे पहुँच गए तो उन्हें का कि ये जो सरकार के अधिकारी करज लेने जाते हैं इन्हीं से मेरी दोस्ती हो गई इन्होंने मुझे बता दिया मैंने application दे दिया Asian Development Bank में उन्होंने करज दे दिया मैं बुला ऐसी दे दिया उसने का नहीं पूरे गाउं की संपत्ती गिर्वी रखके मैंने करज ले लिया और ये जो पुत्तूर गाउं है ये बड़ा अच्छा गाउं है आप पूछेंगे क्या अच्छाई है चंदन की लकड़ी के जंगल है उनके पास चंदन की लकड़ी आप जानते हैं सबसे महगी है उस इलाके में सबसे घने जंगल है और जंगल इतने जादा है सबसे जादा बारिश होती है पुतूर गाव में जब मैं गया तो वहां के सरपंज ने का छे महीने बारिश होती है और घंगोर बारिश होती है जब एक बार बरसना शुरू होता है पानी तीन तीन दिन चार-चार दिन बरसता ही रहता बंदी नहीं होता इतनी बारिश कारण क्या घने जंगल है जहां जंगल जादा होंगे बारिश अच्eka होगी और वो सब जंगल चंदन की लकड़ी के हैं वो सारे जंगल उसने गिरवी रख दिये हैं विदेशी कर्च लेने के गाउं पंचायत की जमीन गिर्वी रख दी है सब संपत्ती गिर्वी रख दी है मैंने सरपंच को का कि ये करज वापस नहीं कर पाए तो उसने का मुझे क्या लेना देना अगला सरपंच भूटेगा मैंने तो ले लिए मैं पूचा तुम लाए क्यों होए इस करज को करोगे क्या इसका कहता जी गाउं में पानी की व्यवस्था करनी है मैंने का इसके लिए 70 करोड डॉलर थोड़ी लगता है ये तो छोटी रखम का काम है उसने का उसकी पाइपलाइन बिचानी है ये करना है वो करना है सब उसने हिसाब बता दिया मैं पूचा तुम पाइपलाइन बिचा रहे है उसने का हाँ मैंने ठ्रेका दे दिया ये कर दिया पाइपलाइन बिच रही है पानी कहां से लाओगे तो तालाब बनेगा तालाब है क्या अभी नहीं नहीं है, पाइपलाइन बिच रही है, तालाव नहीं है अभी, वो कब बनेगा, मालूल नहीं पाइपलाइन बिच जाएगी, पैसा खर्च हो جाएगा, तालाव है, नहीं, पानी आएगा कैसे, तो कह रहा है कि दुबाराँ चुन के आया तो और कर्ज लाओंगा तो तालाव तो फिर पानी आएगा ऐसे चलता है ये देश आप सोचो इस देश को कि जितना हमने टेक्स में दिया वो सब खापी के नेताओं ने जमा कर दिया थोड़ा बहुत जो विकास काम है वो सब करजे से होता है अब ये करज ले लेते हैं तो ब्याज देना पड़ता है पिना ब्याज का करज कौन देगा हमको अब ब्याज देना पड़ता है तो उसके लिए फिर पैसे चाहिए तो नेताओं को फिर क्या लगता है कि ब्याज के पैसे बरने है तो लोगों को टेक्स और बढ़ाते जाओ तो tax बढ़ा बढ़ा के आपसे ब्याज का पैसान कालते रहते हैं और जितना ज़्यादा ब्याज लगेगा tax उतना ज़्यादा लगाएंगे tax जितना लगेगा महंगाई उतनी बढ़ती जाएगे तो आप कभी ये सोचते हैं कि 15 पैसे किलो का नमक आपको 15 रुपय का क्यों मिलता है महंगाई है महंगाई क्यों है क्योंकि tax है आपको ये बात तो मालूम है न नमक बनाने में कोई खर्चा नहीं लगता फोकट का पानी होता है समुद्र का और फोकट का सूरज का प्रकाश है दोनों ही tax free cost free है कोई खर्चा नहीं है सूरज का प्रकाश समुद्र के पानी पे गिरता है तो पानी भाब बनके उड़ जाता है नमक नीचे रह जाता है वो सबसे सस्ते में बनने वाली चीज है उसको 15 रुपय किलो में इस देश की सरकार बिकवाती है क्यों? टेक्स है उस पर बगवान ने जिस पर टेक्स नहीं लगाया उस पर नेताओं ने लगा रखा है बगवान ने मुफत में दिया समुद्र का पानी बगवान ने मुफत में दिया सूरज की रोशनी बगवान ने ये सब जो मुफत का दे रखा है सरकारों ने इस पर टेक्स लगा रखा दाल 12-15 रुपई किलो मिलनी चाहिए 90 रुपई किलो है सबजी 10-12 रुपई किलो होनी चाहिए 60 रुपई किलो तो टिंडा है 40-45 रुपई किलो भिंडी है 24 रुपई किलो आलू है 20-22 रुपई किलो प्याज है क्या खाएं क्या बनाएं गरीबों के घर में तो आजकल ये आलम है ये द्रशन है कि वो दाल का तो नाम सुनते हैं बस 90 रुपई किलो खाएं कैसे पैसे ही नहीं एक दिन में 20 रुपई की आमंदनी है अब 20 रुपई की आमंदनी में एक किलो आटा भी नहीं आता 26 रुबाई किलो आटा है कहां से गरीब खाएं तो 84 करोड गरीबों की जिंदगी तो नरक हो गई है इस देश में और नरक तो आपकी भी है बस आप बोलते नहीं कसमसाहट तो सब के घरों में है मुझे लोग कहते हैं कि पहले घर का खर्चा पांच हजार में चलता था अब पंद्रे हजार भी पूरे नहीं पड़ते पांच हजार में घर का खर्च चलता मेरे पिताजी एक दिन मुझे बताने लगे वो सरकारी नौकरी में थे तो हो कहते थे जब मेरी पहली पोस्टिंग होई थी तो 2.500 रुपई की तंखा मिली थी और मेरे पिताजी कहते हैं कि 2.500 की तंखा में महिने की तंखा 250 रुपई थी महिने की तंखा में घर का सारा खर्च निकाल के हम सब लोगों का सारा खर्च निकाल के पिताजी कहते है कि महिने की आमदनी बीस हजार हो जाए तो दो तोला सोना नहीं खरीद सकता क्योंकि पंदरे हजार खर्चे में चले जाते हैं पांच हजार बचता है मने महंगाई इतनी बढ़ गई है इस देश और महंगाई बढ़ने का एक ही कारण है टैक्स और टैक्स और टैक्स जब आजादी मिली थी तो इस देश में बाईस तेईस तरह के टैक्स थे अंग्रेजों के लगाए हुए अब आजादी के बाद चौंसट तरह के टैक्स है इस देश अब आपके ऊपर जितना ज़्यादा टेक्स लगेगा, हर चीज महेंगी होगी मैं आपको दो-तिन उधारन देता हूँ मेरे हाथ में एक पैन है, ये बजार से खरीदो दस रुपई का आता है ये फैक्टरी में डेल रुपई का बनता है क्योंकि जो बनाने वाला आदमी है उसको मैं जानता हूँ ग़रस में बनता है और वो कयता है, पचास पैसे मैं इसमें मुनाफ़ा लेता हूँ तो दो रुपई में अब दो रुपई का पैन आपको दस रुपई में मिलता है क्योंकी इस पर टेक्स है मेरे हाथ में एक गड़ी है ये टाटा कमपनी की गड़ी है इसका नाम है टाइटन इनकी फैक्टरी में एक बार मैं भाशन देने गया था बैंगलोर में तो मैंने एक मैनेजर को पूछा कि मेरे हाथ में जो घड़ी बंदी है इसकी कीमत बताओ के लगे कौन सी कीमत बताओ मैंने का फैक्टरी में जो बनती है वो की मत बताओ बजार की तो मुझे भी मालूम तो उसने का हमारी फैक्टरी में ये आपके हाथ वाली घड़ी सत्तर रुपई में बनती है और बजार में ये पांसो सत्तर की, छे सो की साथ सो की, आठ सो की, कितने की भी मिलती है इतना टेक्स है एक बार में एक cement ki factory में भाशन देने गया कि cement बनाने वाली रुपई में مिलता है क्योंकि उस पर टेक्स है केंद्र सरकार का टेक्स अलग है, राज्य सरकार का टेक्स अलग है, मुनिसिपल कॉर्पॉरेशन का टेक्स अलग है एक दिन मैं एक बहुत बड़ी कंपनी में भाशन देने गया लोहा बनाती है वो, इस्टील अथॉरिटी वाले कारखानों में मैं गया उएन जी सी, भारत पेट्रोलियम उनको मैं पूछा एक लीटर पेट्रोल कितने का है उन्होंने का जी बारे साड़े बारे रुपय का बनता है, आपको पचास रुपय का हम बेचते हैं क्योंकि हम टेक्स लेते हैं आप से डीजल साड़े साथ आठ रुपय लीटर में बनता है, 35 रुपय लीटर हमको देते हैं और दो चार बातें बताता हूँ ट्रेक्टर है ना ट्रेक्टर जो बड़ा पांच लाख में आप खरीदते हो वो सिर्फ एक लाख असी हजार में बनता है मारूती कार जो साड़े तीन लाख की आप लेते हो वो डेड़ लाख रुपय में बनती है मैंने ऐसी हजारों वस्तुओं का कैलकुलेशन किया कि उनके बनाने की लागत कितनी है जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कॉस्ट और प्रड़क्शन और भारत सरकार कहती है एक्स फैक्टरी प्राइस मने फैक्टरी में बनाने में कुल खर्चा कितना लगता है वो मामूली से खर्चा है सरकार उस पर टैक्स लगा लगा कि इतना महंगा कर देती है फिर हम को वो खरीदनी है चीज तो ज़्यादा पैसे लगते है ज़्यादा पैसे लगते है तो ज़्यादा कमाई करने का दिल करता है और ज़्यादा कमाई के चक्कर में फिर ब्रश्टा चार करते है फिर ब्रश्टा चार में से ये सारी दुरुब वस्ता निकलती है ये साइकल ऐसे ही चलती रहती कोई आदमी इमानदार रहे कैसे ये बताओ मुझे जब आप 10-12 रुपई की चीज़ उसको 100 रुपई में दोगे उसको 90 रुपई अत्रिक्त खर्च करने पड़ेंगे उस चीज़ के लिए वो तो कहीं न कहीं से लूटेगा तो ये लूट खोरी की विवस्था टैक्स में से निकलती है और ये हमारे लिए फिर ऐसी इस्थिती पैदा कर देती है कि हम गरीब होते जाएं मेहनाई बढ़ती जाएं बेरोजगारी बढ़ती जाएं इस देश में ये समस्या है हमारे देश तो आप पूछोगे जी इनका कुछ समाधान है हाँ है ऐसी कोई समस्या नहीं है दुनिया में जिसका समाधान नहीं है बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान है हर समस्या का समाधान इसका भी है हमने बहुत सोचा, चिंतन किया, मनिन किया, भ्यास किया, शोध किया तो हमको भी समझ में आ गया इसका समाधान है समाधान क्या है? ये जो व्यवस्था चल रही है इसको बदल दो बस सीधी सी बात कैसे बदलें, कहां से बदलें? तो पहला कदम हमने उसके लिए तैय किया, भारत स्वाइमान अभियान की तरफ से किस व्यवस्था को हम बदलेंगे, तो पहला काम हम जो करने जा रहे हैं वो ये कि नेताओं ने, अधिकारियों ने, जो 62 साल में लूट लूट के 110 लाक करोड जमा किया है इसको पहले वापस लाएंगे भारत में ये स्विस बैंकों में हैं, विदेशी बैंकों, इसको वापस लाएंगे क्योंकि ये हमारा पैसा है, आपका पैसा है अब आप बोलेंगे आएगा कैसे? ऐसा कोई रास्ता है रास्ते हमको मिल गए हैं चार एक नहीं चार रास्ते मिल गए वो कहते हैं न जो लोग अपनी मदद करते हैं भगवान भी उनकी मदद करता है भगवान ने हमको चार रास्ते बता दिये अकल आ गई हमको रास्ते दिख गए पहला रास्ता ये है कि ये जो सारा धन जमा है न विदेशी बैंकों में ये जमा है निजी संपत्ती के रूप में प्राइवेट प्रॉपर्टी निजी संपत्ती किन की? नेताओं और अदिकारियों की अगर इस पैसे को निजी संपत्ती से राश्विय संपत्ती बना दिया जाए तो ये वहां रही नहीं सकता पैसा क्योंकि स्विस बैंकों में और दुनिया के दूसरे बैंकों में कानून है कि किसी भी देश के राश्विय संपत्ती विदेशी बैंकों में नहीं रख सकते ये कानून है राश्विय संपत्ती राश्विय बैंक में ही रख सकते हैं हमारे भारत की संपत्ती है तो हम रिजर्ब बैंक में रख सकते हैं हमारे भारत की संपत्ती है तो इस्टेट बैंक में रख सकते हैं हमारे भारत की संपत्ती है तो पंजाब नेशनल में रख सकते हैं विदेशी बैंकों में नहीं रख सकते हैं लेकिन निजी संपत्ती है वो कहीं भी रख सकते हैं यहां रख सकते हैं बाहर रख सकते हैं तो ये पैसा नेताओं ने निजी संपत्ती गोशित करके रखा हुआ है हम इस पैसे को राश्विय संपत्ती बनाना चाहते है तो आप बोलेंगे कैसे होगा एक कानून बनाने से ये हो जाएगा संसद में एक कानून बनाना पड़ेगा वो कानून ये कहेगा कि 15 अगस्त 1947 के बाद जो भी धन भारत से लूटा गया विदेशी बैंकों में जमा किया गया वो भारत की राश्विय संपत्ती है इसका प्रस्ताव संसन में पेश करना है जब प्रस्ताव पेश होगा तो बहस होगी बहस पर हम देखेंगे कि कौन-कौन इसका विरोध कर रहा है जो विरोध करेगा पक्की बात है उसी का खाता है विदेशी बेंट वरना कोई विरोध क्यों करेगा मेरा तो पैसा है नहीं मैं क्यों विरोध करूँगा मैं तो कानून बने जिनका है वो विरोध करेंगे तो हमने तो ये एक रास्ता निकाला कि जिस दिन ये बहस होगी ये थोड़े दिन में होने वाला है आप उस दिन टीवी जरूर चालू करना अपना बाकी दिन आप देखो मत देखो संसत की कारिवाई उस दिन जरूर देखना हम आपको SMS करेंगे सारे पतंजली योगपीट सिक्षकों को SMS होगा बहस होती है ना एक लोकसवा टीवी चालू हुआ है आपको मालू है लोकसवा टीवी उस पर पूरी बहस आती है वो जरूर देखना और हम कोशिश करेंगे कि नैशनल चैनल पर भी आए डीडी वन पर आए अपने आस्था चैनल पर तो पूरी बहस दिखाएंगे तो बहस देखो गए आप तो देखो कौन विरोध कर रहा है और कौन उसका समर्थन कर रहा है तो पहँचान ले ना आपके विरोध कौन कौन कर रहा है फिर हम आगے का कदम उठाने वाले है कि जो जो इसका विरोध करेंगे उनके चुनाव छेत्र में हम जाएंगे स्वामी जी भी जाएंगे स्वामी जी ने बोला मैं जाओंगा और उनकी पॉल खोलेंगे पॉल क्या खोलेंगे 20 साल पहले उनके पास क्या था अब उनके पास कितनी संपत्ती है और उनसे पूछेंगे ये आई कहां से तो कहेंगे भगवान ने दिये है तो भगवान को समर्पित कर दो भाई यही तो कहेंगे ना भगवान ने दिये है तो भगवान को समर्पित कर दो और भगवान जिसको देंगे उसको देंगे भगवान देश के लिए कहेंगे तो देश का खर्चा करेंगे उस मैंसे तो ऐसे करके ये एक रास्ता है संसद से कानून बनाने का दूसरा आप ये बोलोगे ये मानेंगे ही नहीं मान लो संसद में सब विरोध करेंगे एक भी समर्थन नहीं करें ऐसा भी हो सकता है बिल्कुल हो सकता है सब के सब विरोध करें एक भी हमारी बात का समर्थन न करें तब क्या करेंगे हम तब हमने दूसरा संकल लिया है कि फिर एक नई संसद हम बनाएंगे अभी संसद के जितने संसद एक साथ अगर हमारा विरोध करेंगे तो अगले चुनाओ में हम 350 सांसदों को नया चुन कर लेके जाएंगे और जो नय सांसद चुन के आएंगे वो समाज के ऐसे लोग होंगे जो इमानदार कर्मट निश्टावान जिनके जीवन में अंदर बाहर सब एक जैसा है और अभी भारत में इमानदार लोग मर नहीं गए सब अभी भी हैं उनी के कारण तो दुनिया चल रही है नहीं तो सब घटा टोप हो जाता अभी भी इमानदार हैं तो जो इमानदार लोग हैं नेतिकता वाले हैं चरित्रवान हैं, कर्मट हैं जिनकी जिन्दगी में पारदर शिता बहुत है ऐसे लोगों को चुनकर साड़े तीन सो, चार सो जितना भी है अधिक से अधिक लेके आएंगे और फिर ये प्रस्ताव पारित कराएंगे फिर देखें कौन रोकता है तो हमारी तैयारी ये है और हमने तो यहां तक तैयारी की है कि संसद में ही नहीं विधान सभाओं में 31 राज्जियों की सब नए विधाकों विधायकों को चुनकर लाई और इन भष्टाचारी बेईमानों को सब को हराई जनता हमारा साथ देगी इसका हमें वरोसा है क्यों कि हमारा जो नेता है वो एक सन्यासी है इसलिए जनता साथ देगी सन्यासी की इस देश में सबसे बड़ी इज़त है आपको तो मालूम है इस देश में सन्यासी आ जाए तो राजा सिंगासन छोड़ के खड़ा हो जाता है इतनी इज़त है इस देशुग और कोई ऐसे ही सन्यासी नहीं हो जाता बहुत तपस्या लगती है बहुत तप लगता है तो परम पूजने स्वामी रामदेव जी का जो तप है जो उनकी तपस्या है ये तपस्या हमारा सहयोग करेगी तो वो तैयारी है हमारी और 31 राज्यों की विधान सभाओं को भी बदल देंगे जरूरत पढ़ेगी तो नगर पालिकाओं को भी बदल देंगे नगर पंचायतों को बदल देंगे और जरूरत पढ़ी तो ग्राम सरपंचों को बदल देंगे नीचे से उपर तक सब नए लोग ये दूसरा रास्ता है तीसरा एक रास्ता और है अपने पास वो रास्ता ये है कि सुप्रीम कोर्ट में इस मामले में मुकदमा किया जा सकता है एक मुकदमा तो अभी हो गया आपने पढ़ा होगा अकफार में स्विस बेंक का पैसा वापस लाने के लिए एक मुकदमा हो गया उसमें वकील है राम जेट मलानी आप जानते हैं राम जेट मलानी उस मुकदमे में सरकार को नोटिस चला गया सरकार इस समय घवराई हुई है इतनी घवराई हुई है कि एक दिन प्रधान मंतरी ने स्वामी जी को फोन किया कि या तो आप दिल्ली आईए नहीं तो मैं आता हूँ आपके परस प्रधान मंतरी का फोन आया मेरे सामने आया मैं सुन रहा था घवराहट मची हुई है क्योंकि सुप्रीम कोट में मुकदमा हो गया और मुकदमा सुईकार हो गया इसमें सरकार परेशा सरकार को क्या लगता था कि मुकदमा सुईकार है नहीं हो गया क्योंकि इतने जबरजस्त तत्त थे उस मुकदमे में परस्तुत किया है कि कोट मना ही नहीं कर सकता तो कोट ने नोटिस दे दिया नोटिस में क्या लिखा है जल्दी से जल्दी स्विस बैंक के खातों का पता लगाओ और हमको बताओ अब सरकार परेशान है खाते का पता लगाएं सुप्रिम कोट को बताएं तो नाम खुलेंगे सब के सरकार की परेशानी क्या है कि सरकार चलाने वाले लोग हैं उनी के खाते हैं तो उन्होंने पता है स्वामी जी को क्या कहा आप थोड़ा समय दे दो हमको दो-चार महीने, छे महीने तो स्वामी जी ने कहा दिया अनंत काल का समय तो नहीं दे सकते आपको दो महीने, चार महीने अगर आपको लगता है तो आप ले लो लेकिन ये तो बताना ही पड़ेगा खाते किसके हैं पैसा किसके तो सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा चला गया अब इस मुकदमे में सुनवाई जैसे जैसे चलेगी वैसे वैसे मामला आगे बढ़ेगा आपको भी खबरें आती रहेंगी टीवी पे देखते रहो अकवार पढ़ते रहो ध्यान रखो इन खबरों पे इसमें आगे हम क्या करने वाले हैं कि सुप्रीम कोर्ट को अगर सरकार ने नहीं दिया तो हम देंगे हम क्या देने वाले हैं हमने एक जानकारी निकाल रखी है कि कितने भारतवासी हैं जो हर महीने स्विट्जरलेंड जाते हैं हर महीने जाते हैं कोई-कोई तो हर हफ़ते जाते हैं महीने में चार बार और उनके वीजा दिल्ली से और मुंबई से जारी होते हैं आप जानते हैं हर एक देश की एक embassy होती है तो Swiss government की embassy है वो visa देती है हमने वो जानकारी निकाल रखिये कि visa कितने ये दे रहे हैं एक महिने में, दो महिने में, तीन महिने में, साल भर में पिछले साल 92जार visa दिये उनोंने Switzerland जाने के लिए पिछले साल वो 92,000 वीजा का हमने डिटेल पता किया तो पता चला कि 12,000 वीजा थे जो हनी मून मनाने गए थे उनके है तो उनको छोड़ दो भाई हनी मून मनाने गए थे, शादी हुई चले गए कई लोग जाते हैं, सुर्जलेंड सुंदर है ये सोच के जाते हैं उन बारे हजारों में से कई लोगों से हमने पूछा कि आप बार बार जाते हैं उन्होंने का हम तो एक बार गए थे बाई दुबारा गए नहीं क्योंकि मजा नहीं आया मैं पूछा क्यों उन्होंने का उससे सुन्दर तो जम्मू कश्मीर है तो मैंने का पहले समझ में नहीं आया उन्होंने का जब गए तब समझ में आया दूर के ढोल सुहावने होते हैं तो हमको ऐसा लगा कि सुर्जेलेंट बहुत सुंदर है लेकिन गए तो पता चला उससे जाला सुंदर तो अपना देश है तो हम तो दुबारा गए नहीं तो पक्का है कि उनका कुछ खाता वाता नहीं लेकिन जो हर हफ्ते जा रहे हैं महिने में चार-चार बार जा रहे हैं पांच-पांच बार जा रहे हैं पक्का है वो तो हनीमून वाले लोग नहीं तो उनके बारे में जानकरी निकाल रखी है और सुप्रीम कोट को हम ये जानकरी देंगे तब सुप्रीम कोट सरकार को कहेगा कि चलो इनकी जाच करो तो जख मार के अब करना ही पड़ेगा सरकार फस गई है अब इस माम और ये सरकार ने वाइदा भी किया है आपको मालू है ये सरकार जो चल रही है इसके एक नेता है उनका नाम है राहुल गांधी उन्होंने एलान किया था चुनाओ के पहले वो रिकॉर्ड करके हमने रखा है इन्होंने कहा था कि अगर हमारी सरकार बनी तो हम सुईस बेंक का पैसा लाएंगे और अडवानी ने भी कहा था याद है लाल कृष्ण अडवानी ने कि हमारी बनी तो हम भी लाएंगे फिर एक ऐलान किया था शरद यादवने कि हमारी सरकार बनी तो हम लाएंगे फिर एक ऐलान किया सीतरा हम ये चुरी और प्रकाश करातने कि हमारी बनी तो हम लाएंगे तो ये सब एलान कर चुके हैं तो हम तो उनको याद दिलाने वाले हैं कि आपने बोला था पैसे लाएंगे सरकार बन गई है अब लाओ और इस मामले में बात्चीत चल रही है स्वामी जी दो तीन बार मिल लिए सारे बड़े नेताओं से अब वो ये ही कह रहे हैं कि स्वामी जी बस समय दे दो दो महीने चार महीने छे महीने तो ठीक है वही समय ले लो और नहीं किया तो फिर हम करेंगे जो हमें करना है अब सुप्रीम कोट में फिर दूसरी पिटिशन भी आ जाएगी और वो यही होगी कि यह 80 खार नाम है उनमें हसन अली ने तो सुईकार किया है कि मेरा 72 खार करोड है वो खुद बोल रहा है कि मेरा 72 खार करोड है अब हसन अली जैसे अगर 100 आदमी भी हो गए तो 72 लाग करोड तो ऐसे ही हो गया तो ये पैसा सुप्रीम कोट की मदद से भी आएगा कैसे आएगा सुप्रीम कोट ने एक बार ऐसा किया था मैं पुरानी बात याद दिलाता हूँ जब नरसिम मराव इस देश में प्रधान मंत्री थे तो एक गोटाला हुआ था उसका नाम है यूरिया गोटाला उसमें 133 करोल रुपए का पेमेंट हुआ यूरिया नहीं आया पैसे चले गए यूरिया नहीं आया जाँच हुई तो पता चला वो पैसे नरसिम मराव के बेटे के खाते में जमाए तो सुप्रीम कोट ने खाता जब्त करा दिया वो खाता सुर्जलेंड की बैंक में था खाता जब्त हुआ एक 130 करोल रुपए उसमें से निकल के सुप्रीम कोट में आके जमाँ हो गए और जिसके खाते में पैसा जमाँ था वो जेल चला गया तो हम सुप्रीम कोट को इतनी बात याद दिलाएंगे कि अगर यूरिया घोटाले का पैसा वापस आ गया तो चारा घोटाले का भी आ सकता है बोफोर्स घोटाले का भी आ सकता है आएगा के नहीं? घोटाले घोटाले सब एक तो ये 110 लाक करोड रुपए आना तो पक्का है बस इसमें समय का फेर है तुरंत आ जाए या थोड़ा एकाद साल में आ जाए हमने योजना ये बना रखी है कि ये पैसे को लाने के लिए एक और रास्ता है वो भी अपनाएंगे अगर हमको जरूरत पड़ी तो वो रास्ता है कि सुट्जर लेंड के खिलाफ अंतर राश्ट्री अदालत में मुकद्मा करेंगे और इसमें मज़ा पता है क्या आएगा कि हमारे जैसे 50 देश मुकद्मा करेंगे एक साथ क्योंकि उन देशों के भी खाते हैं उनके और इनके उपर मुकद्मा पता है हम क्या करने की तैयारी कर रहे हैं ये सुट्जर लेंड की बैंकों में जो पैसे जमा होते हैं उसका वो ब्याज नहीं देते उल्टा जमा करने वाले से सर्विस चार्ज लेते हैं फिर क्या होता है कि ये पैसा वो ब्याज पर दूसरों को उठा देते हैं और उसमें से ब्याज बसूलते हैं और अपने देश में मजा करते हैं हमारे पैसे पर वो ब्याज बसूलते हैं और मजा करते हैं हम को ब्याज नहीं देते ये बेईमानी पर मुकदमा होगा और हम जीतेंगे इसमें और वो मुकदमा जीत के ये पैसा आए जाएगा अभी अमेरिका ने किया ऐसा मालूम है? बराक उबामा जो अमेरिका में राश्च्रपती बना पहली बार एक काला आदमी गोरे अमेरिका में राश्रोपती बना अमरिका में गोरे लोगों का वोट है 85 प्रतिशत काले लोगों का वोट है 15 प्रतिशत फिर भी जीत गया क्यों जीता? उसने लोगों से एक वाइदा किया उसने कहा कि मैं राश्च्छपती बनता हूं पहला काम ये करूंगा सुइस बैंक का पैसा लाएंगा अमेरिका में भी ब्रष्टा चाह रहा है आपको मालूम वहाँ भी ब्रष्टा नेता है वह भी पैसा ले जाके सूइस बैंक में रखते हैं तो उसने का था मैं लेके आओंगा तो लोगों ने वोट दिया उसको इतना वोट दिया कि किसी को नहीं मिला धाई सो साल में इतना वोट उसको मिल गया किल और उसने वाइदा निभाया जीतने के पंद्रे दिन के बाद उसने ये कानून बना दिया और कानून बनने के 21 दिन में पैसा आ गया अमेरिका के 4,490 लोगों के खाते पकड़े गए स्वेस बैंक में और 470 अरफ डॉलर मिल गया अमेरिका ने उस पैसे को निकाल लिया अब अमेरिका ने ये कर लिया तो भारत भी कर सकता है और बराक उबामा ने भारत के प्रधान मंतरी को चिट्टी लिखी है कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ इस काम आप अगर बोलो तो मैं मदद कर सकता हूँ कैसे मैंने पैसा निकाला है मुझे मालूम है आप भी निकाला है तो वो मदद करने को तैयार है क्योंकि बराक उबामा जो है ना भारत के एक नेता को सबसे ज़्यादा मानता है वो है महात्मा गांदी बराक उबामा के आफिस में और उसके घर में जिस नेता की फोटो है वो महात्मा गांदी की ही है और उसके एक पूरवज की है मार्टिन लूथर किंग दो ही फोटो रखता है वो अपने घर में गांदी जी का भगत है वो कहता गांदी जी सच्चे आदमी थे वो ही दुनिया को दिशा दिखा सकते है और वो कहता भारत गांदी जी का देश है इसलिए मैं भारत की मदद करना चाहता हूँ दूसरा हनुमान जी का भगत है आपको मालूम है जब वो चुनाव लड़ रहा था तो बजरंग बली की एक विशाल मूर्ती उसने यहां से मंगवाई अपने ओफिस में स्थाफित की उनकी पूजा करता है है वैसे इसाई आदा इसाई आदा मुसल्मान है आदा आदा है लेकिन हनुमान जी का भगत है और हनुमान जी भारत के तो वो कहता है मैं मदद करना चाहता हूँ भारत के तो अच्छा है ऐसे और भी लोग खड़े हो जाएंगे हमको तो ये आना है पैसा आज नहीं तो कल अब करेंगे क्या हम इस पैसे का वो महत्यों का है तो उसके लिए हमने भारत स्वाविमान की तरफ से एक योजना बनाई है वो पूरी योजना तो नहीं बता सकता समय बहुत लगेगा उसके दो तीन बिंदू बताता हूँ सबसे पहला काम इस पैसे के आने के बाद हम यो करना चाहते हैं वो ये कि भारत के गाउं गाउं में उद्योग लगाने है गाउं में शेहरों में तो बहुत उद्योग लग गए गाउं में लगाने है आप बोलेंगे जी गाओं में कौन से उद्द्योग लग सकते हैं सौ उद्द्योग हैं जो गाओं में हर जगे लग सकते हैं सौ उनमें सबसे पहला उद्द्योग जो गाओं गाओं में हम लगवाना चाहते हैं वो है भारत के दो लाख गाओं में कपास पैदा होती है तो कपास से सूत बन सकता है सूत से चरखा चलाके लूम चलाके खादी का कपड़ा बन सकता है तो दो लाख गाओं में चरखा चलाने का खादी बनाने का उद्योग हो सकता है जहां कपास है वहां सूत है जहां सूत है वहां खादी है तो खादी बनेगी दो लाग गाओं में और बिकेगी पूरे देश में कौन खरीदेगा आप खरीदो मैं खरीदू हमने तो बारस्वाइमान की तरफ से तै कर लिया है कि हर एक योग सिक्षक अब खादी ही पहनेगा क्योंकि आपको मालूम है परंपुजनी स्वामी जी ने खादी पहनना शुरू कर दिया वो तो भगवाई पहनते हैं ना वो भी अब खादी का आ गया वो कहते हैं मैं पहनूंगा तो मेरे सारे चेले पहनेंगे देश में तो सारे योग सिक्षक खादी पहनेंगे ग्यारे लाख योग सिक्षक ग्यारे लाख परिवार अगर खादी खरीदने लगें करोडों मीटर खादी बिकेगी और पिर ये 11 लाख अगर 10-10 को भी कहेंगे भाई तुम भी खादी ले लो तुम भी खादी ले लो और खादी विकेगी तो बनेगी गाओं में विकेगी शहरों में आप भी इसको ध्यान रखना कि खादी खरीद के 2 लाख गाओं को हम रोजगार दे सकते हैं और हमने हिसाब निकाला 15 करोड लोगों को इसमें रोजगार मिलेगा खादी के कपड़े में और ये अकेली ऐसी चीज़ है जिसमें बिजली की जरूरत नहीं है बिना बिजली के ये सब काम होगा चर्खा चलाना हाथ से, सूत को बुनना हाथ से, सूत को रंगना हाथ से, कपड़े का पड़े, ये सब हाथ का काम है, इसमें बिजली की कहीं जरूरत ही नहीं, तो बिजली आए नहीं आए, कोई फरक नहीं पड़ता, ये काम चल पड़े, ऐसी दूसरा उद्द्योग हमने तै कि भारत में लगबग एक लाक से जादा गाओं हैं जहां सरसों पैदा होती है तिल पैदा होता है नारियल पैदा होता है तो सरसों जहां होती है वहां सरसों का तेल निकल सकता है तिल जहां होता है वहां तिल का तेल निकल सकता है और जहां नारियल है वहां नारियल का अभी तेल निकलता है शहर के बड़े-बड़े कारखानों में हम तेल निकल वाएंगे छोटे-छोटे गाउं और ये तेल निकानने के लिए भी बिजली नहीं चाहिए वो कोलू चलता था था ना पहले बैल वाला उसी से निकल वाएंगे उसकी दो फाइदे हैं तेल की क्वालिटी अच्छी रहती है ये बिजली वाली मशीन जो घूमती है ना ये तेल को जला देती है क्योंकि तापमान बहुत है तो तेल का प्रोटीन कंटेंट कम हो जाता है और धीरे-धीरे कोलू का जो तेल निकलता है उसमें सारी प्रोटीन सुरक्षित रहती है और वेग्यानिकों का ये कहना है कि ये कोलू का तेल जो भी खाएगा उसको हिर्देगहात कभी नहीं आ सकता आप बोलेंगे क्यों? क्योंकि ये जो कोलू का तेल है इसको खाने से शरीर में HDL बढ़ता है और HDL वो केमीकल है जो शरीर को सुरक्षित रखता है हिर्देगहात लाने वाला जो केमीकल है वो LDL और VLDL है वो मशीन के तेल से बढ़ता है तो लोगों का स्वास्त भी अच्छा हो अब मुझे समझ में आया कि हजारों साल हमारे दादा दादी वो कोलू का ही तेल खाते थे किसी को हिर्देगहात नहीं होता था जब से ये मशीनों का तेल आया हम उसको रिफाइन तेल कहते हैं डबल रिफाइन तब से हर्ट अटेग भी ज़्यादा आया तो लोगों का स्वास्त अच्छा होगा और तेल तो हम ले लेंगे खली बचेगी वो जानवरों के काम आएगी खली खिलाओ जानवरों को दूद खूब बढ़ता और दूद गाड़ा होता है दूद में घी जादा निकलता है जो जानवर तिल के तेल की खली खाते हैं सरसों के तेल की खली खाते है गाउं में ये करना है। उपए किलो तो बिकी सकता है कौन बेचेगा इसको हम बिकवाएंगे अपना जो भारत स्वाजमान ट्रस्ट है न अगले साल इसकी पूरे देश में एक हजार दुकाने होने वाली है एक हजार आरोग्य केंद्र हम शुरू करने जा रहे हैं उन आरोग केंद्रों पर गाओं गाओं में बना हुआ माल ही बिकेगा तो चिप्स बनाएंगी गाओं की माताएं बहने बिकवाएंगे हम उनका पैसा उनको मिलेगा तो आलू के चिप्स का उद्द्योग चलेगा ऐसे ही 65,000 गाओं है भारत में जहां टमाटर पैदा होता है वहां टमाटर की चट्नी बनाएंगे और चट्नी शहर में बिकेगी टमाटर बिकता बीस रुपई किलो चट्नी दो सो रुपई किलो आलू बिकता है दस बारे रुपई किलो चिप्स चार सो रुपई किलो तो हम चाहते हैं कि गाउं से कच्चा माल बिकने के लिए ना आए पक्का माल गाउं से बिकने के लिए शहर में आए एक लाग गाउं हैं जहां गेहूं पैदा होता है अच्छा गेहूं होता है बहुत अच्छी क्वालिटी का गेहूं होता है कुछ इलाकों में कठिया गेहूं है उसकी जैसी ताकत कहीं नहीं है और ये कठिया गेहूं की विशेष्टा है कि बिना पानी के होता है पूरे बुंदेल खंड में भड़ा पड़ा है तो जहां सबसे अच्छा गेहूं है वहां गेहूं का आटा बनवाएंगे गेहूं नहीं बिकवाएंगे आटा बिकवाएंगे गेहूं तो ग्यार रुपई किलो बिकता आटा चब्वीस रुपई किलो बिकता आटा बना बना के गेहूं का बेचेंगे और अगर बिजली नहीं है तो हात वाली चक्की चलवाएंगे हजारों साल तो हमने वोई आटा खाया और जिनोंने वो आटा खाया है और जिनोंने वो आटा बनाया है किसी भी माँ और बहन को बच्चे के जन्म के समय सीजेरियन नहीं करवाना पड़ा क्योंकि वो चक्की चलाने से गरभाशे का इतना एक्सरसाइज होता है कि बिना सीजेरियन बच्चे पैदा होते रहे इस देश में वो चक्की इतनी बड़ी चीज है और हम तो आज के लोगों को कहेंगे कि जिनका पेट बाहर निकला है वो सब चक्की चलाओ आटा बनाओ पेट भी अंदर करो अपने दोनों फाइदे और वो चक्की के आटे के फाइदे बहुत है इसमें आटा दीरे दीरे बनता है तो क्वालिटी अच्छी है और ये बिजली वाले में तेजी से बनता है तो जलता है तो हर गाओं में गिहूं का आटा हर गाओं में आलू का चेपस हर गाओं में टमाटर की चटनी हर गाओं में ऐसे ऐसे काम हम सो कराना चाहते हैं सूती, खादी के कपड़े का उद्योग ऐसे सो उद्योग हर गाओं में हो सकते हैं उनमें हर एक उद्योग में अगर दस आदमी को भी काम मिले तो हर गाओं में हजार परिवार को काम मिलेगा एक हजार से जादा परिवार किसी गाओं में नहीं होते मने हर गाओं में संपुन रोजगार हो जाएगा और हमने इसका हिसाब निकाला ये 100 उद्योग 6,35,365 गाओं में अगर हो गए तो 60 करोड़ लोगों को इसमें काम में लेगा तो नक्षा हम बदलना चाहते हैं इस देश का अभी सारे उद्योग शहर में है हम 100 उद्योग शहर से गाओं में ले जाना चाहते हैं शहर में सिर्फ ऐसे उद्योग होंगे जो गाओं में नहीं चल सकते जैसे टेलिवीजन बनाने का उद्योग गाओं में नहीं चल सकता वो शहर में चलेगा साइकल बनाने का उद्योग गाओं में नहीं चल सकता वो शहर में चलेगा इसी तरह से कार बनाने का उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द कि गाउं गाउं में बिजली हो हर गाउं में बिजली हो अगर शहर में है तो गाउं में भी हो नहीं तो किसी को बिजली नहीं हो सहर वाले भी याँ देरे में रहें गाउं वाले भी रहें बिजली है तो सब को हो ये नहीं कि शेर वालों को मिले गाओं वालों को नहीं बिजली हो तो बिजली घर चाहिए तो हमने उसके लिए योजना बनाई है कि छोटे छोटे बिजली घर बनाईएंगे एक एक मेगावाट के दो दो मेगावाट के और दस गाओं के बीच एक बिजली घर लगाएंगे दस गाओं की बिजली की जरूरत एक बिजली घर पूरा करें तो ऐसे एक लाख बिजली घर लगेंगे और एक लाख बिजली घरों को लगाने में पांच लाख करोड खर्च होगा तो कर देंगे, क्या फरक पड़ता है, 110 लाग करोड है और ये छोटे बिजली घर हम इसलिए लगाना चाहते हैं अभी भारत में पता है क्या होता, बड़े बिजली घर लगते हैं 1000 मेगा वाट, 500 मेगा वाट, 2000 मेगा वाट उसमें बिजली पैदा होती है, वो 12,000 वोल्ट की होती है, 13,000 वोल्ट की होती है, 15,000 वोल्ट की होती है बहुत ज़्यादा हाई, अब उस बिजली को घर में जलाना हो तो 220 वोल्ट में बदलना पड़ता है तो पंद्रे हजार वोल्ट से उसको घटाते घटाते 220 पे लाना पड़ता है उसमें बिजली नश्ट करनी पड़ती है और वो फाल्तू में खर्च होती है हमारे देश में कुल बिजली जितनी बनती है उसका 35 प्रतिशत इसी तरह से बरबाद हो जाता है कि गाउं में घड़ों में जो बिजली जलती है 220 वोल्ट की वो उतने ही वोल्ट पर बने और जले खर्च ना हो फाल्तू तो छोटे बिजली घड़ से ये संबभ है बड़े बिजली घड़ रखेंगे कारखानों के लिए या रेल चलाने के लिए छोटे बिजली घर गाओं के घरों के लिए तो सारे गाओं में बिजली हो 24 गंटे 5 लाक करोड का खर्चा वो भी कर देंगे फिर सड़क बनाएंगे फिर स्कूल बनाएंगे फिर हॉस्पिटल बनाएंगे फिर गाओं में खेल कूद के मनोरंजन के लिए काम करेंगे गव पालन पशु पालन के लिए गाओं में शेड बनाएंगे एक भी गाय भूकी न रहे एक भी पशु भूका न रहे फालतु घूमता न रहे इसके लिए जमीन की व्यवस्था सब सब पूरा काम करने का मैंने खर्चा निकाला पचास लाग करोड में सब हो जाए पचास लाग करोड खर्च करने के बाद हमको ये समझ में नहीं आएगा कि अब क्या करे अभी भी साथ लाग करोड बचेगा तो उसको भारत माता के नाम से बैंक में fix deposit कर देंगे तो उसका एक साल का ब्याज 6 लाग करोड आएगा उस ब्याज से ही देश का हम खर्च चला लेंगे किसी पे tax लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी सब tax खतब कोई tax हमें नहीं लेना क्योंकि tax लेने से क्या करना पैसा ही तो चाहिए पैसा तो आगया Swiss bank के पैसे को ब्याज में रखने तो ही इतना आजाए tax की जरूरत नहीं सब tax खतम कर दें excise duty खतम, central sales tax खतम, octroy खतम toll tax खतम, road tax खतम corporation tax खतम सब tax खतम होते ही महंगाई कम कितनी कम होगी मैं बता रहा हूँ 90 रुपए किलो की दाल 15 रुपए किलो में 32 रुपए किलो की चीनी 11 रुपए किलो में 35 रुपए लीटर का डीजल 7 रुपए में 50 रुपए लीटर का पेटरोल 12 रुपए में 345 रुपए का रसोई 45-45 रिजर्वेशन के साथ अमरीका जाओ दिल्ली से और वापस आओ साथ से दस अजार का खर्चा मेंगाई इतनी कम हो जाए और मेंगाई कम हो गई तो आपको भी मुझको भी सबको आनंद तो स्वर्ग तो यहीं बनेगा और कहीं नहीं बनेगा ऐसा देश बनाना चाहते है इसके लिए वो पैसा लाना है और उसके लिए यह अभियान चलाना है तो आप बुलेंगे हम क्या करें इसमें आप मदद करो हमारी आप बुलेंगे हम क्या मदद कर सकते हैं आपकी सबसे बड़ी मदद यह लगती है कि अभी सरकार के सामने जब हम बात करते हैं ना तो सरकार हमसे पहला सवाल पता है क्या करती है आपके साथ कितने लोग है तो अभी जब प्रधान मंत्री से बात हुई तो हमने कहा कि इस समय तो ग्यारे लाख है दो साल में पांच करोड हो जाएंगे अब बताओ तो उनका तब तो हमको बात माननी ही पड़ेगी आपकी प्रधान मंत्री ने कहा परंपूज ने स्वामे जी से कि आपकी एक बात को भी ना कहने की ताकत अब नहीं है मुझे बस आप मुझे समय दो दे जब स्वामी जी ने कहा na ये ये काम हम करना चाहते हैं तो उनका बिल्कुल हम करेंगे हम ना नहीं कह सकते क्योंकि आपकी ताकत इतनी बड़ी है तो हम ये ताकत और बड़ी करना चाहते हैं हिंदुस्तान की सब पार्टियों के पास कुल मिलाके चार करोड सवस्य हैं हम पांच करोड बनाना चाहते हैं ताकि हर पार्टी हमसे छोटी रहे वो छोटे रहेंगे तो बात हमारी मानेंगे लोग हमारे पास हैं तो बात हमारी चलेगी क्योंकि ये प्रजातंत रहना इसमें जिनके पास ज्यादा लोग होते हैं उन्हीं की बात मानी जाती है वो अच्छी हो या खराविस से महत नहीं है ज्यादा लोगों की सुनते हैं तो ज्यादा लोग हमें एकटे करने है तो आप सब हमारे साथ आजाओ तो संख्या बढ़ेगी हमारे आप हमारे सदस से बन जाओ और सदस से बनने के लिए एक फॉर्म है वो भर दो 51 रुपए फीस है जो आप 51 रुपए दोगे वो हमारे ट्रस्ट में आएगा ट्रस्ट की तरफ से खर्चा इसी काम के लिए किया जाएगा कुछ विशे सदस से बनना चाहें जो 51 रुपए देंगे उनकी ट्रेनिंग यहीं होगी रतलाम में कोई हरिद्वार से आएगा आपको सब सिखाएगा तो आप हमारे साथ इसमें आ जाओ जल्दी से तो हमारी संख्या बढ़ जाएगी जितनी जल्दी हमारी संख्या बढ़ेगी उतनी जल्दी ये काम हो जाए हमारे देश में एक कहावत है संख्य शक्ती कल्यूगे ये कल्यूग है ना कल्यूग में संगठन की ताकत सबसे बड़ी होती तो संगठन चाहिए हमको उसके लिए आप से मदद मांगने आया आप इसमें शामिल हो जाओ जल्दी से जल्दी और अपने मित्रों को परिच्चतों को उनको भी शामिल करो इसमें जितनी जल्दी ये काम होगा उतना जल्दी देश को भला होगा और इस ताकत से और भी कई काम हम कराना चाहते हैं तो एक काम है स्विस बैंक का पैसा लाना दूसरा एक काम हम करना चाहते हैं कि अपने भारत देश में हजार पांसो और सो के नोट सबसे ज़्यादा छपते हैं आपको ये शायद मालूम है या नहीं कि जितने नोट बजार में है ना उसमें 85 प्रतिशत नोट बड़े नोट हैं हजार के पांसो के सो के और पंदर प्रतिशत नोट हैं वो 50 के 20 के 10 के और 5 के और एक के हैं अब 84 करूल लोगों को तो एक दिन में 20 रुपया नहीं है खर्च करने को तो उनको तो हजार रुपय क्या जरूरत है इसका माने जादा लोगों को तो बीस और पचास का नोट चाहिए तो हम चाहते हैं कि इस देश में बीस और पचास के नोट ही चलें सब हजार का नोट बंदो पांसो का बंदो, सो का बंदो ये कानून बदलना है अपने को तो इसके दो फाइदे हैं एक तो गरीब आदनी को जो चाहिए वो मिलेगा दूसरा बड़े नोटों से इस देश में ब्रष्टाचार जादा होता है नोट अगर छोटे हो गए तो ब्रष्टाचार कम होगा अभी किसी को 10 करोड की रिश्वत देनी है तो एक ब्रीफ केस में भर के दे आता है और जब 50 रुपए से उपर का नोट ही नहीं होगा तब देखे 10 करोड की रिश्वत कैसे देगा ट्रक भर के नोटों के बंडल ले जाने पड़ेंगे तो लेने वाला भी परेशान और देने वाला भी परेशान लेने वाला रखेगा कहा एक ट्रक भर के बंडल तो ये जख मार के भरष्टाचार कम होगा और इससे भी बड़ा एक दूसरा काम होगा वो ये कि अपने भारत में पाकिस्तान की तरफ से जाली नोट आजकल बहुत आ रहे हैं आप अकवार पढ़ते हैं 15 से 20 प्रतिशत जाली नोट आ गए अपने देश में और पाकिस्तान ये जाली नोट जो भेजता है न वो हजार और पांसो और सो के ही है पचास के नहीं भेजता एक पाकिस्तानी एजेंट को अभी सरकार में पकड़ा है उससे पूछा कि तुम पचास के नोट क्यो नहीं लाते जाली तो उसने का वो महंगा पड़ता है उसने उसका हिसाब बताया कि पचास का नोट छापना उसको पाकिस्तान से भारत लेके आना इसमें एक पचास का नोट चलाने में पच्पन रुपए खर्च होते हैं तो हमको घाटा है और बीस का नोट चलाने में 25 खर्च होते हैं 10 का चलाने में 15 खर्च होते हैं वो कहता हजार का हम इसलिए लाते हैं कि ये सस्था पड़ता है 500 का भी सस्था पड़ता है 100 का तो आप 1500 अचिनोट ही खटम कर दो तो जाली नोट की समस्या हल हो जाएगी اور लोगों की जिरूजरत की नोट जाएगा चेक से होगा या ड्राफ्ट से होगा तो चेक और ड्राफ्ट का ट्रांजेक्शन अगर बढ़ता है तो इमानदारी बढ़ेगी बैंकों का व्यवसाय बढ़ेगा लोगों का रोजगार बढ़ेगा ज्यादा बैंक खुलने पड़ेंगे लोगों को बचत करने की इसके कानून सब अंग्रेज़ों के जमाने के हैं एक IPC है इंडियन पीनल कोड एक CRPC क्रिमिनल प्रोसीजर कोड एक CPC Civil Procedure Court ये सब अंग्रेजों के जमाने के कानून है ये हटाना है हमको क्योंकि इस कानून से नियाए नहीं मिलता किसी कानून ही ऐसे हैं नियाए देए नहीं सकते हो IPC, CRPC, CPC के बारे में एक पूर्व मुख्य नियाए धीश से मेरी बात हुई तो उन्होंने क्या कहा मैंने उनको पूछा कि कोर्ट में कितने मुकदमे चल रहे है तो उन्होंने का साड़े तीन करोड मैंने का इनका फैसला कब आएगा तो उन्होंने का तीन सो साल में मैं पूछा क्यों तो उन्होंने का कानून ऐसा है IPC, CRPC, CPC जल्दी फैसला आई ही नहीं सकता अब 300 साल में फैसला आए तो बादी भी मर जाएगा प्रतिबादी भी मर जाएगा फैसला किसको करोगे आप 300 साल कौन जिन्दा रहेगा इसका माने कानून ऐसा होना चाहिए जिसमें फैसला जल्दी से जल्दी क्योंकि अंग्रे जी उनकी भाषा नहीं है फैल हो गए तो क्या बात है मैं आपको एक पुरानी घटना सुनाता हूँ भारत के एक प्रधान मंत्री थे पंडित लाल बहादुर शास्त्री जी उनका बड़ा बेटा हर समय अंग्रे जी में फैल होता था अब प्रधान मंत्री का बेटा अंग्रे जी में फैल हो सकता है तो किसान का बेटा फैल हो जा तो कौन सी बात शास्त्री जी को उसकी कोई चिंता नहीं थी वो तो कहा करते थे कि ये हिंदी में फैल हुआ तब इसकी मैं मरम्मत करूँगा अंग्रेजी में फेल हो जाए तो क्या फरक पढ़ता हो गया तो ये हमें सब को समझना है और मोटी सी बात है कि जब इंग्लेंड का कोई आदमी अपने बच्चे को हिंदी में नहीं सिखा रहा पढ़ा रहा तो आप क्यों सिखा पढ़ा रहे है सारे विशे हम हिंदी करना चाहते हैं ताकि आसान हो जाए और सिख्षा में जैसे ही मातरभाशा आएगी बोज़ा कम हो जाए तो ऐसे ऐसे कुछ कुल मिलाकर 64 काम हम करना चाहते है मैंने 8-10 आपको बता दिये समय की कमी है इसलिए जादा नहीं बताता आगे कभी आऊंगा तो फिर बताऊंगा ये सब काम करने के लिए संगठन चाहिए संगठन के लिए आपका सहयोग चाहिए और आपका सहयोग मिलेगा ऐसी मुझे पूरी आशा है आप अगर इस संगठन में शामिल होते हैं संख्या बढ़ती है ताकत हमारी खड़ी होती है सरकार के सामने हम ये सब दबाओ के साथ अपनी बातों को रख सकते हैं इसके लिए आपका सहयोग तो आप आज से ही तै करिए जल्दी से जल्दी इस संगठन के सदस्य हो जाईए दूसरों को बनाने के लिए प्रयास करिए और एक छोटी सी आखरी बात स्वामी जी कहते हैं कि इस संगठन का जो सदस्य बनेगा उसको तीन बाते माननी पड़ेगी नहीं मानेगा तो सदस्य नहीं रह सकता पहली बात ये माननी पड़ेगी कि अपनी जिन्दगी में जितने भी सामानों का हम इस्तेमाल करें वो स्वदेशी होने चाहिए इस संगठन की शर्त है ये हर संगठन की शर्त होती है न कि आप हमारे यह आओगे तो ये मानना पड़ेगा तो हमारे संगटन में पहली बात ये माननी पड़ेगी कि विदेशी चीज नहीं खरीद सकते तो अपने घर से आपको विदेशी चीज हटानी है और स्वदेशी ही लाना है तो आप पूछेंगे हमें तो पता ही नहीं है विदेशी चीज क्या है? स्वदेशी चीज क्या है? उसके लिए हमने एक सूची बनाई है और एक पुस्तक है जीवन दर्शन वो पुस्तक यहां मिलती है यह इसकी आप देखलो यह पुस्तक है स्वामी जी का फोटो बना इसको खोलना तो पीछे के पन्ने पर 115 नमबर का पेज है ये पेज है इसमें पूरी लिस्ट है एक तरफ लिखा है स्वदेशी सामान एक तरफ लिखा है विदेशी सामान विदेशी लाना नहीं है सिर्फ स्वदेशी लाना ये पुस्तक से मिल जाए आप चाहें तो इसकी फोटो कॉपी करा सकते हैं देशी विदेशी सामान की रसोई गर में चिपका के रख सकते हैं और हर बार बाजार जाएं तो इसको देख के सामान खरी दें ये पहली शर्त है दूसरी शर्त क्या है इस संगठन में जो भी व्यक्ति आएगा वो व्यक्तिकत जिंदगी में हिंदू मुसल्मान सिख हिसाई कुछ भी हो सकता है सार्जनिक जीवन में उसको भारतिय होना पड़ेगा वो सार्जनिक जीवन में हिंदू मुसल्मान सिख हिसाई नहीं हो सकता सब के लिए ये दरवाजा खुला है इस संगठन का कोई भी व्यक्ति आए अगर हिंदू मुसल्मान है तो घर में छोड़ के आए हमारे यां आएगा तो वो सिर्फ भारतिय है और भारतिय तो व्यक्तिकत जीवन में आप हिंदू मुसल्मान सिख हिसाई जैन पारसी कुछ भी हो सकते हैं आप देश के लिए जब काम करने आ रहे हैं तो आप सब एक हैं भारतिय हैं ये दूसरी शर्त और तीसरी शर्त है कि जो व्यक्ति संगठन में आएगा वो व्यसन नहीं कर सकता दारू नहीं पी सकता मास नहीं खा सकता अंडा नहीं खा सकता नहीं तो कोई मतलब नहीं है इस पूरे अंदुले में तो व्यसन छोड़ेगा मास, मचली, अंडा, दारू, शराब, बीडी, सिगरेट, गुटका, मावा, सब तब वो इस संगठन का सदस्य बने रही ये तीन शर्टें सब के लिए है तो इनका पालन हम सब कर रहे हैं अपने जीवन में और दूसरों को पालन करवाने के लिए प्रयास करें तो एक दिन हम जरूर सफल होने वाले हैं क्योंकि ये काम आ जा दी के 62 साल में होना चाहिए था नहीं हो पाया अब आने वाले समय में हमें करना है और ये काम कोई हम अकेले करने वाले ऐसा नहीं है हमारे लाखों लाखों करांतिकारियों का यही सपना था कि देश आजादी के बाद निरोगी हो सुखी हो समर्दशाली हो संपत्तिवान हो स्वदेशी हो स्वावलंबी हो यही सपना था गांदी जी का यही सपना था सरदार भगत सिंग का यही सपना था दूसरे करांतिकारियों का तो हम तो अपने को यह मानते हैं कि शहीदों के सपनों को पूरा करने के लिए हम यह काम कर रहे हैं और हम यह भी मानते हैं कि काम हम नहीं कर रहे हैं काम तो कोई और करवा रहा है हम तो निमित मात रहे हैं ये बगवान करवा रहा है ये इश्वर करवा रहा है वही हमको अकल दे रहा है वही बुद्धी दे रहा है उसी के कहने पर हम सब कर रहे हैं हम तो निमित हैं आप भी हमारे साथ अगर इस काम में जुड़ जाएंगे तो आने वाले समय में आपके बेटे बेटियां घर्व से कहेंगे कि जब भारत स्वाविमान का भ्यान चला था तो मेरे पिता जी माता जी भी उसमें थे जैसे आज कई लोग घर्व से कहते हैं न माता पिता 1942 की लड़ाई में गांदी जी के साथ थे ऐसे ही आने वाला समय आपको कहेगा कि हाँ आप घर्व से कहें और जो नहीं शामिल होंगे काम तो यह होने वाला है देखो मैं आपको बता दूँ आप शामिल हो जाओ तो जल्दी होगा नहीं होगे तो थोड़ा देर में होगा होना तो इसको है तो आप शामिल हो जाएं तो वो यह अच्छा नहीं होगे तो फिर आपके यह बच्चे आपको गाली देंगे कि तुम क्या कर रहे थे जब यह भारसवाई मान का भियान चल रहा था तो अपने बच्चों के सामने शर्मिन्दा ना होना पड़े अपने बच्चों के सामने कभी अफसोस ना करना पड़े इसके लिए भी आप इसमें शामिल हो जाएं ऐसी विनम रपेक्षा के साथ आपका आभार विक्त करता हूं धन्यवाद देता हूं बहुत बहुत आफार बहुत बहुत आफार कि नए सबस्ता हूं के लिए तससे भी बिजना पूरे देश्च कि पड़ता है अगर में आफे जले जातों एक साथे एक लिए जाप वह बना को अधारा हुत देए आइदा अधार या समुत अधार से जाते लिए चलातव साथा पांदिशा हूं कर लबेदा हूं